हाँ जी बेटा, लास्ट टाइम हमने पैरामेट्रिक देख लिया था, है ना? अरे हाँ या ना, पैरामेट्रिक देख लिया था ना हमने लास्ट टाइम। भाई पैरामेट्रिक इक्वेशन में क्या होता था हमारे पास कि भाई जैसे कि हमारे पास हम Q से P तक जाना चाह रहे हैं, ठीक है, Q हमारे पास नॉन Point है और P unknown Point हमने कोई भी एक अज्यूम करा है, राइट। या फिर मुझे यहाँ तक पहुँचना है और मुझे इसके कोऑर्डिनेट्स फाइंड करने हैं, P के कोऑर्डिनेट्स मुझे फाइंड करने हैं। और ये जो लाइन है PQ, इसका एंगल ऑफ इंक्लिनेशन कितना है, theta. Angle of inclination clear है ना सभी को?
Yes sir.
okay,
Yes sir.
Yes sir.
और मैंने ये भी बता दिया था भाई अगर आप ऊपर चलोगे, चाहे लेफ्ट साइड जाओ या फिर राइट साइड जाओ, किसी में भी जाओ, तो वहां पर जो है आपका आर पॉजिटिव रहेगा, राइट। और अगर नीचे की साइड आओगे तो वहां पर आर नेगेटिव हो जाएगा, क्लियर है। और अगर इस डायरेक्शन में जा रहे हो तो यहाँ पर एंगल ऑफ इंक्लिनेशन पॉजिटिव है, एक्यूट है, राइट, तो कोस और साइन दोनों पॉजिटिव रहेगा, है ना।
Yes sir.
Yes sir.
और यहाँ पर जो है एंगल ऑफ इंक्लिनेशन कैसा है, ऑब्ट्यूस
Yes sir.
Yes sir.
है ना, तो Obtuse है तो फिर यहाँ पर कोस नेगेटिव हो जाएगा और साइन पॉजिटिव रहेगा, राइट, क्लियर है।
Yes sir.
Yes sir.
और इस वाले डायरेक्शन में कैसे करोगे भाई, इसको आप यहाँ पर एक्स एक्सिस तक पहुंचाओगे कैसे भी, राइट। तो अगर यहाँ तक पहुंचाओगे तो ये वाला जो भी है ये ऑब्ट्यूस एंगल है, राइट,
Yes sir.
है ना।
Sir.
और अगर यहाँ पर देखोगे तो ये वाला जो है वापस से एक्यूट एंगल बना रहा है, क्लियर है।
Yes sir.
Yes sir.
Okay, तो हमने ये सब कुछ देख लिया था वहां पर। और फॉर्मूला क्या था हमारा, x minus x one upon cos theta is equal to y minus y one upon sine theta is equal to r, right.
Yes sir.
Yes
और r क्या था हमारा यहाँ पर, r कोई भी एक रियल नंबर हो सकता है, राइट, क्लियर है।
Yes sir.
sir.
Okay, इसके ऊपर हमने एक क्वेश्चन भी देख लिया था तो, और एक और मैंने आपको क्वेश्चन दिया था, ये किया था क्या किसी ने ट्राई? ये क्वेश्चन किसी ने ट्राई किया था क्या बेटा? तो भाई देखो इसमें हमने क्या देखा था कि भाई एक कोई लाइन है two x minus three y plus nine equal to zero, इससे हमें इस लाइन से एक Point की डिस्टेंस फाइंड करनी है। कौन सा Point? टू कोमा थ्री, जिसके एक Point है पी जिसके कोऑर्डिनेट्स है टू कोमा थ्री। तो इसकी मुझे इससे डिस्टेंस फाइंड करनी है, लेकिन डिस्टेंस कैसे फाइंड करनी है, इस येलो लाइन के पैरेलल फाइंड करनी है, क्लियर है।
यस सर
है ना? तो भाई मुझे बेसिकली P से लेकर Q तक की डिस्टेंस चाहिए। अगर मैं इस लाइन के ऊपर एक पॉइंट ले लूं, इन दोनों का इंटरसेक्शन पॉइंट ले लूं, ठीक है, इस लाइन L का और PQ जो लाइन है इसका इंटरसेक्शन पॉइंट ले लूं तो वो Q point है। मुझे बेसिकली PQ की डिस्टेंस चाहिए, है ना? तो अगर मैं Q PQ line और इस लाइन का इंटरसेक्शन पॉइंट ले ले, इंटरसेक्शन पॉइंट फाइंड कर लूंगा तो मुझे Q find हो जाएगा। क्लियर है? हाँ जी, ये क्लियर है बेटा सभी लोगों को?
Yes sir.
Okay, तो अब मुझे बताओ कि PQ की इक्वेशन कैसे फाइंड करूं? PQ की इक्वेशन कैसे फाइंड करूं मैं? पहले तो मुझे बताओ कि इक्वेशन फाइंड करने के लिए कितने कितनी चीजें चाहिए मुझे, कितनी इंफॉर्मेशन चाहिए कम से कम?
तो
दो। क्या क्या?
कोई पॉइंट चाहिए होगा।
ओके, कितने पॉइंट चाहिए होंगे बेटा फिर अगर सिर्फ मैं पॉइंट की बात करूं तो?
तो दो पॉइंट चाहिए होंगे।
दो पॉइंट चाहिए। तो लाइक Q के लिए मेरे पास अभी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं कि मैं Q find कर सकूं, है ना? तो भाई दो पॉइंट वाला तो कैंसिल हो गया हमारा प्लान। फिर इसके अलावा
पैरेलल लाइन से भी बन जाती है इक्वेशन दो पैरेलल।
बिल्कुल भाई ये बिल्कुल ये जो लाइन है तो इस लाइन को मैं कैसे यूज करूंगा फिर? मेरे पास एक पॉइंट है, मुझे और क्या चाहिए इसमें लाइन का इक्वेशन फाइंड करने के लिए? PQ का इक्वेशन फाइंड करने के लिए मुझे और क्या चाहिए? अगर मेरे पास एक पॉइंट है तो और क्या चाहिए फिर?
स्लोप
स्लोप चाहिए, तो स्लोप कैसे फाइंड करूंगा मैं?
जो x minus Y की स्लोप है वो इसकी होगी पैरेलल की सेम होती है।
बिल्कुल पैरेलल लाइन का सेम स्लोप होता है। तो ये जो इसका स्लोप है x minus y minus one का स्लोप कितना है? वन है। तो इस PQ line का भी स्लोप सेम होगा। तो आप PQ की इक्वेशन लिख दोगे क्योंकि आपको पॉइंट पता है, स्लोप पता है। फिर PQ की इक्वेशन लिख दोगे तो आपको L की इक्वेशन तो पता है ही है। इन दोनों इक्वेशन का इंटरसेक्शन पॉइंट ले लोगे, वो Q आ जाएगा और PQ की डिस्टेंस फाइंड कर लोगे। भाई यार किसी ने नहीं किया, आपको मेथड पता होते हुए भी यार प्लीज ये ट्राई किया करो, क्योंकि भाई अगर आप यहाँ पर कैलकुलेशन नहीं करोगे, आप बस ये देख लोगे मुझे तो कॉन्सेप्ट पता है, तो आपकी जो एग्जाम में कैलकुलेशन मिस्टेक होती है वो इसीलिए होती है क्योंकि आपकी प्रैक्टिस इतनी अच्छी नहीं होती है। ठीक है, तो भाई प्रैक्टिस भी करना पड़ेगा आप लोगों को, ऐसा नहीं कि बस कॉन्सेप्ट आता है तो ठीक है भाई, थोड़ा सा प्रैक्टिस करना पड़ेगा ताकि आपकी स्पीड तेज हो और आपसे गलतियां कम हो। क्लियर? तो ये मेथड फर्स्ट तो ये हो गया था। अब मेथड सेकंड में और बता देता हूँ आपको, जो कि हमने अभी मेथड पढ़ा है पैरामेट्रिक इक्वेशन का, तो उससे जो है हम इस क्वेश्चन को करना चाहेंगे। क्लियर? तो भाई सभी लोग देखना अच्छे से आराम से, और अगर कहीं पर भी कोई दिक्कत आए तो प्लीज पूछ लेना। ओके, चलिए जी, तो देखते हैं आपका जो है लाइन क्या है, ये two x minus three y plus nine equal to zero है, है ना? और इससे मुझे इस पॉइंट की डिस्टेंस फाइंड करनी है, राइट? या फिर मैं बोलूँ तो ये आपको करना है। क्लियर? और किस लाइन के पैरेलल करना है बेटा? ये x minus y minus one के पैरेलल करना है। क्लियर है? ये दोनों लाइन पैरेलल है that means. Okay भाई देखो ये वाली लाइन कौन सी है आपकी? लेट सपोज ये L1 line है जो कि क्या है two x minus three y plus nine equal to zero. ठीक है, क्लियर?
Yes sir.
Yes.
और ये वाली ब्लू वाली कौन सी लाइन है? X minus y minus one equal to zero. Okay, और यहाँ पर हमें Point दिया गया है, इस Point क्या है? टू कोमा थ्री। ओके, तो मुझे एनी how ये Q Point फाइंड करना है। अगर मैं Q Point फाइंड कर लेता हूं तो मुझे PQ की डिस्टेंस पता चल जाएगी। क्लियर
Yes sir.
है ना? हमने जितनी भी इंफॉर्मेशन दी गई थी वो सब कुछ इस डायग्राम में बना दिया। तो भाई लेट सपोज कि PQ की डिस्टेंस R है, क्या है कि PQ की डिस्टेंस R है। क्लियर? ओके, अच्छा जी, तो अब मुझे मुझे बताओ कि फॉर इक्वेशन ऑफ PQ या फिर फॉर Q, भाई मुझे P से Q तक जाना है तो मुझे कितनी चीजें चाहिए पैरामेट्रिक फॉर्मेट के अकॉर्डिंग?
Yes sir.
फॉर्मूला क्या है पहले तुम ये बताओ, पैरामेट्रिक इक्वेशंस का फॉर्मूला क्या है?
X minus x one upon sine cos theta equal to R.
hmm it is equal to y minus y one upon sine theta equal to r. हमने दोनों को कंबाइन कर दिया था, है ना?
Yes sir.
Okay, तो भाई मुझे यहाँ पर क्या क्या चाहिए? एक्स वन वाई वन और थीटा चाहिए। आर मैंने अज्यूम कर ही लिया है क्या है, ठीक। तो मुझे भाई एक्स वन वाई वन क्या है, एक्स वन वाई वन क्या होते हैं यहाँ पर? हाँ जी, अरे x one Y one बिल्कुल कोऑर्डिनेट ऑफ गिवन Point, जहां से हम स्टार्ट कर रहे हैं अपना चलना, अपनी ट्रेवलिंग स्टार्ट कर रहे हैं, तो हम यहाँ पे पी से स्टार्ट कर रहे हैं ट्रेवलिंग अपनी,
Coordinate of given point. Yes sir.
तो ये हमारे एक्स वन वाई वन हो जाएंगे। क्लियर है?
Yes sir.
अच्छा जी, अब मुझे बताओ थीटा कैसे फाइंड करूंगा मैं? थीटा इक्वल टू क्या? थीटा के लिए मैं स्लोप देखूंगा इन दोनों का, है ना भाई? इसका स्लोप कितना है?
One.
वन है। ये L2 line हो गई और M2 हो गया आपका वन। क्लियर भाई? स्लोप निकालते आता ना सभी को, माइनस ए अपॉन बी, हाँ कि ना?
Yes sir आता है।
ओके, तो इसका स्लोप कितना हो जाएगा बेटा? M of P Q one.
One.
क्यों हो जाएगा? क्योंकि जो आपकी पी क्यू लाइन है वो L2 के पैरेलल है। क्लियर? तो जो पैरेलल लाइंस होती है उनका स्लोप भी इक्वल होता है, तो हमें स्लोप भी मिल गया। तो भाई अगर PQ का स्लोप वन है, मतलब tan theta की वैल्यू कितनी है? वन है।
Yes sir.
है ना भाई, टेन थीटा ही तो होता है स्लोप। तो यहाँ से थीटा कितना आ जाएगा बेटा?
45 degree.
45 degree, very good. तो थीटा आपका आ गया 45 डिग्री। क्लियर है बेटा सभी लोगों को? कोई ऐसा जिसको कोई डाउट है?
Yes sir.
Okay, तो अब जस्ट हमें वैल्यूज पुट करनी है। तो x minus x one कितना है? 2, और थीटा कितना आपका? 45, तो ये cos 45 हो जाएगा। क्लियर? फिर इसके बाद y minus Y one, तो y one की वैल्यू कितनी बेटा? 3 है, और sin 45 हो जाएगा डिनोमिनेटर में। क्लियर?
Yes sir.
Okay, तो मुझे क्या चाहिए यहाँ पर? Q के कोऑर्डिनेट्स चाहिए। तो Q के कोऑर्डिनेट्स के लिए मुझे x minus x वाला जो टर्म, अ, x वाला जो ये फ्रैक्शन है और ये r को इक्वेट करना पड़ेगा। तो भाई देखो x equal to क्या आ जाएगा आपका? भाई ये cos 45 एक तो r से मल्टीप्लाई होगा, राइट? तो r into cos 45, cos 45 कितना होता है बेटा?
One upon root two.
One upon
One upon root two. Okay, और मुझे x की वैल्यू चाहिए तो ये माइनस टू को भी राइट साइड भेजना पड़ेगा, तो इधर आके प्लस टू हो जाएगा। क्लियर है?
Yes sir.
तो x की वैल्यू कितनी आ गई आपकी? यही आ गई r by root two plus two. Clear?
Yes sir.
और y की वैल्यू कितनी आ जाएगी बेटा? ये माइनस थ्री उधर आएगा, और पहले तो साइन 45 को आप मल्टीप्लाई कर दो, तो r into sine forty five, तो साइन 45 भी वन बाई रूट टू होता है, राइट? और ये माइनस थ्री उधर आके प्लस थ्री बन जाएगा। हाँ के ना? क्लियर है?
Yes sir.
Okay, तो भाई Q के कोऑर्डिनेट्स क्या आ गए मेरे पास? r upon root two plus two comma r upon root two plus three. Clear है बेटा यहाँ तक?
Yes sir.
किसी को कोई डाउट? किसी को कोई डाउट है क्या?
No sir.
No sir.
Okay, तो नाउ भाई आपका जो Point Q है, now Point Q वो किसके ऊपर लाई करता है आपका? L1 के ऊपर लाई करता है,
Yes sir.
है ना? तो लाइज ऑन L1, तो इसको सेटिस्फाई भी करना चाहिए फिर। सो शुड सेटिस्फाई, भाई अगर लाइन के ऊपर लाई कर रहा है तो उसकी इक्वेशन को भी सेटिस्फाई करेगा ना,
Yes sir.
तो इसकी इक्वेशन को भी सेटिस्फाई करेगा ये। क्लियर? तो भाई इसमें ये Q के जो भी कोऑर्डिनेट्स है वो L1 line में पुट कर दीजिए आप। तो x की जगह क्या आएगा?
R upon root two plus two. भाई एक्स कोऑर्डिनेट यही है ना क्यू का।
Yes sir.
और वाई की जगह क्या आएगा?
R upon root two plus three.
Very good. और उसके बाद आएगा प्लस नाइन। ठीक है बेटा, clear?
Yes sir.
Okay, तो अब देखो ये two r by root two और minus three r by root two कितना बचेगा? two R by,
Minus one R root two.
बिल्कुल minus r by root two. Clear? भाई आर बाई रूट टू को आप एक्स मान लो तो two x minus three x कितना होगा? Minus x. Clear? और ये टू इंटू फोर, फिर उसके बाद ये minus three into three minus का नाइन, तो ये प्लस नाइन और माइनस नाइन कैंसिल हो जाएगा ना अपने आप में,
Yes sir.
तो कितना बचेगा सिर्फ minus r by root two plus four equal to zero. यहां तक क्लियर है बेटा सभी लोगों को?
Yes sir.
Okay, तो अब मुझे भाई आर की वैल्यू अगर मैं फाइंड करूं तो क्या आएगा? R by root two equal to four, तो आर की वैल्यू कितनी आ जाएगी? Four root two. Clear है?
Yes sir.
तो मुझे आर की वैल्यू फाइंड करनी थी ना कि भाई पी क्यू की डिस्टेंस कितनी है, राइट? यही फाइंड करना था मुझे,
Yes sir.
है ना? तो मैंने वही फाइंड कर लिया, तो ये मेरा आंसर हो जाएगा फिर कि आर की वैल्यू कितनी आ गई आपकी, फोर रूट टू। क्लियर है बेटा ये क्वेश्चन सभी लोगों को?
Yes sir.
Okay then आगे बढ़ते हैं फिर। ये वाला क्वेश्चन थोड़ा सा देखिएगा इसको भी, मतलब अच्छा क्वेश्चन है, मीडियम टाइप का क्वेश्चन है ना, बस आपको जो जो भी दिया हुआ है उसको लिख लीजिए बस। तो अब क्या करना है मुझे, a line through the point two comma three meets the line this. एक जो कोई एक लाइन है मेरे पास टू कोमा थ्री से जो पास होती है और इस लाइन को मिलती है x minus two y plus seven equal to zero. अच्छा, दो लाइन्स को मिलती है, ये first line x minus two y plus seven और दूसरी line x plus three y minus three equal to zero को। तो पहले तो ये दो लाइन बना लेते हैं। ओके ओके, हमने ये दो लाइंस बना ली, क्लियर। फिर हमारे पास एक पॉइंट है P, इस Point P से एक लाइन जाती है जो कि इन लो, इन दोनों लाइंस को मीट करती है A और B पर, ठीक, क्लियर है।
Yes sir.
P क्या है हमारा टू कोमा थ्री, ओके। तो हमारे पास P two comma three से एक लाइन है जो कि इन दोनों लाइंस को मिलती है A और B पर। अच्छा जी, फिर उसके बाद पढ़िए, if P divides A B externally. अच्छा, तो मुझे बताओ अगर P जो है A B को एक्सटर्नली डिवाइड करता है थ्री रेशियो टू में, तो रेशियो किस तरीके से लिखूं मैं? भाई मैंने लिख दिया यहाँ पर थ्री रेशियो टू, मुझे बताओ इधर क्या लिखूं मैं, किसके रेशियो के बराबर होगा ये?
हाँ जी, यहाँ पर क्या लिखूं मैं भाई? एपी बीपी एबी क्या लिखूं इधर, किसका रेशियो लिखूं इधर थ्री रेशियो टू में? अगर पी जो है आपका एबी को डिवाइड करता है एक्सटर्नली थ्री रेशियो टू में। हाँ जी केशव बेटा बताओ, केशव कशिश बताओ, एनीवन, दीक्षा, आकांक्षा, अंशुमन, आयुष, खुशी। अरे भाई देखो, चले मैं आपके लिए क्या बेटा फिर से बोलना,
Sir AP upon AB. AP upon AB.
AP upon A B. नहीं बेटा, थोड़ा सा एपी का तो सही है, लेकिन देखो मैं अभी आपको थोड़ा सा और क्लेरिफाई कर देता हूँ भाई।
Sir AP upon BP.
देखो बिल्कुल एपी अपॉन बीपी किसने बताया ये?
Sir Kashish.
Very good बेटा, एपी अपॉन बीपी। भाई देखो <clears throat> पहले हम लाइन का थोड़ा सा नामकरण कर देते हैं, ठीक है भाई। अगर P जो है वो एबी को एक्सटर्नली डिवाइड करता है, मतलब भाई आपका ये एबी हो जाएगा और P कहीं दूर रहेगा, तो P की जो है A से डिस्टेंस ज्यादा होगी B के कंपैरिजन में। क्लियर है? ये ऐसा कुछ होगा ना भाई, three ratio To, भाई ऐसे ही कुछ होता है, है ना?
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
तो ये Ratio क्या हो जाएगा, एपी अपॉन बीपी, भाई ए से पी की डिस्टेंस डिवाइड बाय बी से पी की डिस्टेंस। क्लियर? क्लियर है बेटा?
Yes sir.
ओके। तो भाई अब पी से मुझे चाहिए ए की डिस्टेंस, तो मैं ए आ, मतलब कहाँ लूं, L1 के ऊपर लूं कि L2 के ऊपर लूं? ए कहाँ लेना चाहिए मुझे?
L one.
L1 के ऊपर, क्योंकि भाई ए जो है वो दूर है बी से, लाइक पी के नजदीक कौन है, बी है ना। क्लियर है?
Yes sir.
Yes sir.
Okay, clear है ना बेटा, ये क्यों किया मैंने?
Yes sir.
Okay, तो यहाँ से मुझे रेशियो भी मिल गया भाई, AP upon BP is equal to three ratio two. तो इसको मैं कुछ ऐसे कर दूं, ले देते हैं फिर।
तो ये भाई थ्री रेशियो टू में डिवाइड करता है। तो भाई P से A तक की डिस्टेंस में मान लेता हूँ थ्री आर है, क्लियर? और B से P तक की डिस्टेंस कितनी है, टू are है, क्लियर है,
Yes sir.
है ना भाई? दोनों का जो रेशियो आएगा वो थ्री रेशियो टू ही आएगा ना अभी भी,
Yes sir.
Clear? Okay, तो भाई मुझे P से A तक की डिस्टेंस पता चल गई कि ये R distance है। मुझे इनिशियल Point पता है कहां से हम स्टार्ट कर रहे हैं, P से स्टार्ट कर रहे हैं, राइट, है ना? तो क्या मैं, और मुझे लाइक पैरामेट्रिक इक्वेशन लिखने के लिए और किसकी जरूरत है?
Yes sir.
मेरे पास R है, इनिशियल Point है, इसके अलावा क्या जरूरत है मुझे?
Theta.
Theta. तो थीटा कैसे निकालेंगे भाई? हाँ जी, थीटा कैसे निकालेंगे? अरे बोलो भाई। मुझे यहाँ पर जो है बेसिकली थीटा के लिए ही थोड़ा सा करना पड़ेगा, दोनों जगह से मुझे थीटा का ही करना पड़ेगा, क्योंकि भाई देखो यहाँ पर मुझे आर का भी सीन पता नहीं है और थीटा का पता नहीं है, लेकिन मेरे पास दो जो है दो कंडीशंस है।
No.
तो देखिए कैसे करते हैं। तो भाई फोर पहले करते हैं, फोर ए। भाई मैं पी से ए पे जा रहा हूँ, ठीक है। तो इनिशियल Point क्या हो गया आपका, X one Y one two comma three, clear? अरे हाँ या ना?
Yes sir.
ठीक है।
Yes sir.
अब भाई ये ए बी जो है ये पी ए बी एक ही लाइन पे लाई कर रहा है, तो slope of A P is equal to slope of B P होगा कि नहीं होगा?
Yes.
Yes sir.
होगा ना, क्योंकि एक ही लाइन के ऊपर लाई कर रहे हैं और एक ही लाइन के ऊपर जो लाई करते हैं उनका स्लोप बराबर होता है, क्लियर? तो फोर ए ये अगर हो गया और एंगल ऑफ इंक्लिनेशन थीटा मान लेते हैं, clear?
Yes.
Angle of inclination theta मान लेते हैं। तो बताइए भाई क्या हो जाएगा, x minus x one, तो x minus two upon cos theta is equal to y minus y one upon sine theta is equal to क्या आएगा बेटा, थ्री आर आएगा, are नहीं थ्री Are आएगा ना बेटा।
R three.
पी से ए तक की डिस्टेंस हमने कितनी मानी, थ्री आर है ना।
Yes sir.
ये समझ में आया भाई? पी से ए तक की डिस्टेंस कितनी है, थ्री आर, और पी से बी तक की डिस्टेंस कितनी है, टू are. अब इन दोनों का रेशियो लोगे तो थ्री रेशियो टू आ जाएगा, clear? three R distance है, ओके, रेशियो नहीं है, थ्री आर डिस्टेंस है।
Yes sir.
तो यहां से x की वैल्यू क्या आएगी बेटा, X की वैल्यू क्या आएगी? Three r cos theta plus two आएगा। क्लियर है?
Yes sir.
Okay, अब मुझे बताओ यहाँ पर y की वैल्यू क्या आएगी?
Three R sine theta plus three.
बिल्कुल three r sine theta plus three. Clear? Same case जो है हम किसके साथ करेंगे? बी के साथ। ओके,
Yes sir.
तो अब इसके लिए भी एक्स वन वाई वन तो क्या हो जाएगा आपका? टू कोमा थ्री होगा,
Two comma three.
और एंगल ऑफ इंक्लिनेशन भी सेम है आप लोगों का, है ना? इसके लिए सेम है ना?
Yes sir.
Clear है? अरे हाँ या ना?
Yes sir.
ओके, सो अब देखिए कि भाई इक्वेशन क्या बनेगी आपकी, x minus two upon cos theta is equal to y minus three upon sine theta is equal to three r. I sorry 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 sorry, I am really sorry, two r होगा, बिल्कुल।
Two R
क्लियर है?
Yes sir.
Yes sir.
Okay, clear है ना सभी लोगों को?
Yes sir.
Okay, तो <clears throat> यहाँ से x की वैल्यू क्या आ जाएगी बेटा? Two r cos theta plus two, और y की वैल्यू क्या आएगी?
Two R sine theta plus three.
Two R sine theta.
Clear है? क्लियर है बेटा इतना?
Yes sir.
Yes sir.
Okay, अब मुझे बताओ कि इसमें रिलेशन कैसे करें अपन, बताओ रिलेशन का हम कैसे क्या थोड़ा सा सीन करें यहाँ पर, किसी के दिमाग में कुछ आ रहा है? हाँ जी, अरे बोलो। हाँ जी,
R cos theta की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं हम, मतलब are cos theta हो जाएगा एक्स माइनस टू पॉइंट थ्री।
are cos theta की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। हाँ जी,
जैसे x equal to three R cos theta plus two है, वहां से आर कॉस थीटा आ जाएगा x minus two point three, तो सिमिलरली दूसरे से भी आर कॉस थीटा आ गया उतना ही एक्स माइनस इक्वल रख सकते हैं।
तो नहीं तो उससे क्या होगा? नहीं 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 नहीं, देखो देखो, इतना इतना नहीं करना है, इतना नहीं करना है आपका। ए ये किस पॉइंट के कोऑर्डिनेट आए हैं? ए के कोऑर्डिनेट आए हैं three r cos theta plus two comma three r sine theta plus three. ये किस पॉइंट के कोऑर्डिनेट आए हैं? ए के कोऑर्डिनेट आए हैं आपके पास, और ये किसके कोऑर्डिनेट आए हैं? बी के कोऑर्डिनेट आए हैं। Two r cos theta plus two comma two r sine theta plus three. Clear है,
Yes sir.
है ना?
Yes sir.
तो ए किसके ऊपर लाई कर रहा है आपका?
A lies on L one
Yes sir.
तो इसको सेटिस्फाई करना चाहिए। Then satisfy the equation. Clear है बेटा?
Yes sir.
भाई डायग्राम देखना चाहिए था ना आप लोगों को। तो भाई L1 क्या है आपकी? L1 मैंने लिखा नहीं था। L1 क्या है आपकी? X minus two y plus seven equal to zero और L2 क्या है आपकी? X plus three y minus three equal to zero. Okay,
Yes sir.
तो L1 को अगर सेटिस्फाई करेगा तो पुट कर दीजिए फिर। X की जगह क्या आएगा? थ्री को r cos theta plus two आएगा, है ना? और फिर उसके बाद आएगा माइनस का टू इंटू वाई।
Yes sir.
वाई कितना है आपका? Three r sine theta plus three plus seven equal to zero. Clear है?
Yes sir.
okay, तो यहाँ से क्या जाएगा?
Yes sir.
थ्री आर कोस थीटा, ये two into three r sine theta, तो ये सिक्स आर साइन थीटा हो जाएगा माइनस का। हाँ जी, क्लियर है? पहले थ्री आर कोस थीटा मैंने लिख
Yes sir.
Yes sir.
दिया, ये टू को अभी थोड़ी देर के लिए रुक जाइए। पहले ये माइनस टू को थ्री आर साइन थीटा से मल्टीप्लाई कर दीजिए कर दीजिए तो minus six r sine theta आ जाएगा। फिर इधर का प्लस टू और इधर टू इंटू थ्री, तो ये सिक्स और प्लस का सेवन, तो प्लस का सेवन और माइनस का सिक्स कितना हो जाएगा? प्लस का वन, प्लस का वन और प्लस का टू, प्लस का थ्री हो जाएगा। क्लियर है बेटा ये?
Yes sir.
ठीक है। अच्छा जी, तो थोड़ा सा इसको आगे हम सोल्व कर लेंगे, पहले इसको भी सोल्व कर लेते हैं। तो B जो है, B किसके ऊपर लाई करता है? B lies on L2 है ना?
Yes sir.
तो करना चाहिए, तो देन सेटिस्फाई द इक्वेशन.
Yes sir.
तो L2 क्या थी बेटा आपकी? X plus three y minus three, तो x की जगह क्या लिख दोगे आप? Two r cos theta plus two, फिर उसके बाद प्लस का थ्री इंटू वाई, वाई कितना है? Two r sine theta plus three, clear? फिर उसके बाद माइनस का three, it is equal to zero. Clear है?
Yes sir.
ओके, तो ये कितना आ जाएगा? Two r cos theta plus ये यहाँ से three into two r sine theta, तो ये सिक्स आर साइन थीटा हो जाएगा बेटा।
क्लियर है?
Yes sir.
Okay, और क्या बचेगा? ये टू यहाँ पर है, थ्री इंटू थ्री नाइन हो जाएगा, तो nine plus two eleven, eleven minus three eight हो जाएगा। क्लियर है?
Yes sir.
Yes sir.
तो थोड़ा सा दोनों इक्वेशन को सोल्व करते हैं इधर नेक्स्ट पेज पर। आपकी पहली इक्वेशन क्या है? Three r cos theta minus six r sine theta plus three. तो इन सभी में थ्री से डिवीजन, लाइक ये पूरी इक्वेशन थ्री से डिविजिबल है,
Yes sir.
Yes sir.
Divide कर दीजिए इसको, तो क्या बचेगा? R cos theta minus two r sine theta plus one equal to zero. ठीक है, तो यहाँ से अगर मैं r cos theta minus two r sine theta की वैल्यू निकालूं तो कितना आएगा? माइनस वन आएगा। क्लियर है?
Yes sir.
और अगर मैं आर भी कॉमन ले लूं तो अंदर क्या बचेगा? Cos theta minus two sine theta, अरे it is equal to minus one. Clear है बेटा यहाँ तक?
Yes sir.
Yes sir.
तो ये आपकी हो जाएगी फर्स्ट इक्वेशन। ओके, क्लियर है? अब सेकंड इक्वेशन के लिए देखते हैं, ये क्या है यहाँ पर? Two r cos theta plus six r sine theta plus eight, इस पूरे में टू से डिविजिबल है ये इक्वेशन,
Yes sir.
तो कितना आ जाएगा? R cos theta plus three r sine theta plus four equal to zero. Okay, अब ये फोर को उधर भेज दीजिए तो r cos theta plus three r sine theta it is equal to minus का फोर आएगा, है ना?
Yes sir.
तो आर मैं अगर यहाँ से कॉमन ले लूं तो क्या होगा? Cos theta plus three sine theta it is equal to minus का फोर। क्लियर? ये आपकी सेकंड इक्वेशन हो गई।
Yes sir.
तो अब भाई देखो इसमें भी आर बाहर है, इसमें भी आर बाहर है, अगर मैं दोनों को डिवाइड कर दूं तो मेरे पास सिर्फ थीटा में एक इक्वेशन बच जाएगी, हाँ के ना?
Yes sir.
तो वो करते हैं फर्स्ट डिवीजन बाय सेकंड, तो उससे क्या होगा? फर्स्ट क्या आपकी r cos theta minus two sine theta upon नीचे क्या आएगा? R into cos theta plus three sine theta, right side क्या आएगा बेटा? Minus one upon minus four आएगा। क्लियर है?
Yes sir.
तो ये आर से आर कैंसिल हो जाएगा बेटा, ठीक है? अरे हाँ है ना?
Yes sir.
और ये minus one upon minus four, तो ये कितना बचेगा? वन अपॉन फोर बच जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा।
Yes sir.
तो ये फोर को आप इधर क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए बेसिकली इन दोनों का, ठीक है? तो four into cos theta minus, Hindi medium से कितने लोग पढ़े हैं टेंथ तक यहाँ पर?
कोई है हिंदी मीडियम से? कोई नहीं है? टेंथ आप सब लोगों ने इंग्लिश मीडियम से ही पढ़ा था बेटा? हाँ जी?
Yes sir.
Yes sir.
Okay, Hindi में इसको बोलते हैं, जो आप क्रॉस मल्टीप्लाई बोलते हो ना, इसको हिंदी में बोलते हैं हम केची गुणा। <laughs> ओके, केची जैसी रहती है ना। ओके, चलिए जी देखते हैं।
Yes sir.
तो यहाँ यहाँ से मैं क्या करता हूँ कि मुझे टेन थीटा की वैल्यू चाहिए एनी how, ठीक है। तो ये कोस थीटा को इधर लेके आते हैं तो कितना बच जाएगा, four cos theta minus cos theta मतलब थ्री कोस थीटा बच जाएगा बेटा। क्लियर है? और ये eight sine minus eight sine theta को आप राइट साइड लेके आओ तो ये इलेवन साइन थीटा हो जाएगा, ठीक है।
Yes sir.
Yes sir.
तो भाई मुझे यहाँ से टेन थीटा की वैल्यू चाहिए, कितनी आएगी भाई? पूरी इक्वेशन में कोस थीटा से डिवाइड कर दीजिए, बिल्कुल थ्री अपॉन इलेवन।
Three upon eleven.
पूरी इक्वेशन में आप कोस से डिवाइड कर दीजिए तो टेन थीटा की वैल्यू आ गई मेरे पास three upon eleven. Clear? Clear है बेटा?
Yes sir.
तो ये आपके पास ये जो लाइन ए बी है, इसका ए बी का स्लोप आ गया ना ये, क्लियर है?
Yes sir.
तो मुझे फाइंड क्या करना था, a line this, if P divide this then find the equation of line A B. तो मुझे इक्वेशन ऑफ ए बी चाहिए था, तो ये equation slope of A B, slope of A B हो जाएगा ना ये थ्री अपॉन इलेवन। क्लियर है?
Yes sir.
तो इक्वेशन क्या हो जाएगी ए बी की?
One point slope form से।
बिल्कुल भाई, equation O B A B के लिए मेरे पास एक तो स्लोप है उसका कितना, थ्री अपॉन इलेवन, और Point क्या है बेटा, टू कोमा थ्री है कि थ्री कोमा टू है? Two comma three.
Two comma three.
बस अब एक Point है हमारे पास और स्लोप है तो हम इक्वेशन लिख देंगे आराम से। तो y minus y one it is equal to m into x minus x one. Clear?
Yes sir.
तो आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, कैची गुणा eleven y minus thirty three it is equal to three x minus six. तो ये कितना हो जाएगा, सभी को एक तरफ लेके आ जाओ, तो three x minus eleven y और ये माइनस थर्टी थ्री इधर आएगा तो माइनस प्लस थर्टी थ्री हो जाएगा, प्लस थर्टी थ्री और माइनस सिक्स ट्वेंटी सेवन हो जाएगा। तो ये आपका आंसर आ गया equation of A B. Clear है बेटा?
Yes sir.
किसी को कोई दिक्कत?
No sir.
तो भाई अगर इस क्वेश्चन में सिर्फ इतना है, अगर आपने डायग्राम अच्छे से बना लिया, अगर आपने डायग्राम अच्छे से बना लिया, देख लिया कि कौन सा ए है, कौन सा बी है, कौन सी एल वन है, कौन सी एल टू है, और ये डिस्टेंस देख लिया, फिर इस क्वेश्चन में कुछ नहीं बचा। कुछ बचा था क्या?
No sir.
है ना?
No sir.
चलिए जी, तो आगे बढ़ते हैं फिर। ये वाला क्वेश्चन फिर अब आप लोग करना, ठीक है, और पैरामेट्रिक फॉर्मेट से करोगे, और प्लीज कर लेना क्योंकि ये रिसेंटली क्वेश्चन है JEE मेंस का, और बहुत बहुत हल्का क्वेश्चन है।
चलिए जी, पैरामीट्रिक इक्वेशन से करना पड़ता है कि आपका थोड़ा सा पैरामीट्रिक इक्वेशन का लाइक आप अप्लाई करते सीख जाओ। Okay
Yes sir.
Yes sir.
Okay, तो आज का नया टॉपिक है हमारा position of point with respect to line. अच्छा जी, तो ये आपका वाई एक्सिस है और ये आपका एक्स एक्सिस है। हमारे पास एक लाइन है जो कि रेड कलर से आपको दिख रही है, एल, ठीक। अब इस पे अगर मैं कोई भी दो पॉइंट मार्क कर दूं, भाई ये दो पॉइंट हमने मार्क कर दिए, और इस लाइन की इक्वेशन भी लिख लो आप। क्या इक्वेशन है? A x plus B Y plus C equal to zero. Okay, इस लाइन की इक्वेशन जो कि नॉन है हमारे पास, ये नॉन लाइन रहेगी। ओके, फिर उसके बाद ये वाई एक्सिस हो गई, ये एक्स एक्सिस हो गई। हमारे पास दो पॉइंट है पी एंड क्यू। ओके, तो अब मुझे फाइंड करना है कि क्या ये मतलब सही में लाइन के दोनों अपोजिट तरफ है या फिर दोनों लाइन के एक तरफ है। ठीक है भाई, ये दोनों एक तरफ हो गए यहाँ पर, है ना, लाइन के एक तरफ आ गए ना भाई। अब किसी भी तरफ हो मुझे कोई मतलब नहीं, बट लाइन के एक ही तरफ है, दोनों एक ही साइड है, राइट।
Yes sir.
और ये जो है ये अपोजिट साइड है, अरे है कि नहीं,
Yes sir.
Yes sir.
Opposite side of line, और ये same side of line. Clear है बेटा?
Yes sir.
तो अब हम इसको देखेंगे कैसे कि भाई दोनों सेम साइड है या फिर दोनों अलग-अलग हैं। तो इसका एक फॉर्मूला होता है। पहले तो आप क्या करो कि भाई लाइन की इक्वेशन क्या है आपके पास, A x plus B Y plus C equal to zero. ठीक है, यहाँ पर लेट सपोज पी का कोऑर्डिनेट है x one comma y one और क्यू के कोऑर्डिनेट है x two comma y two. Okay, ये कोऑर्डिनेट्स आपको दिए हुए होंगे, गिवन होगा, और लाइन की इक्वेशन भी दी हुई होगी। आपको फिर देखना होगा कि दोनों लाइन के एक तरफ लाई करते हैं फिर अपोजिट लाई करते हैं। तो लाइन की इक्वेशन दी हुई है, अगर आप इसमें x one y one put कर देते हो, इस लाइन में x one y one put कर देते हो, मतलब क्या पुट कर रहे हो आप, इस पॉइंट को पुट कर रहे हो। अब ये सेटिस्फाई तो नहीं करेगी, जाहिर सी बात है, क्योंकि पॉइंट जो है इक्वेशन लाइन के ऊपर लाई नहीं कर रहा है, है ना,
Yes sir.
तो इसको सेटिस्फाई नहीं करेगा, मतलब x plus x one plus b y one plus c is not equal to zero. Clear? तो उसको हम लिखेंगे कैसे भाई?
Yes sir.
अगर हम कोई भी पॉइंट अगर इसमें डालते हैं ना, या फिर ऐसे कर लो कि इस लाइन की इक्वेशन की बजाय आप ऐसे लिखो कि हमारे पास कोई एक एक्सप्रेशन है s, जो कि है a x plus b y plus c. जैसे हम कोई फ़ंक्शन मानते हैं ना कि let suppose f of x is equal to x square plus b x plus c, कुछ इसी तरीके से कि let suppose s is a is a is an expression a x plus b y plus c, okay. तो अगर आप इसमें ये Point डाल रहे हो तो इसको हम मैं कैसे रिप्रेजेंट करूँगा, एस वन, ठीक है। अगर मैं इसमें कोई भी Point डाल रहा हूं ना, कोई भी Point पुट कर रहा हूं इस एक्सप्रेशन में, तो उसको मैं कैसे रिप्रेजेंट करता हूं, एस वन, ओके। ये अंडर स्कोर में लिखा हुआ है one, okay, clear.
Yes sir.
और हमने कौन सा Point पुट किया, पी पुट किया, तो ये यहाँ पर एक और अंडर स्कोर आ जाएगा पी, क्लियर। तो अगर x one y one put करोगे तो क्या आएगा, a x one plus b y one plus c, clear है बेटा।
Yes sir.
Yes sir.
और इसी तरीके से इसी तरीके से अगर मैं क्यू पुट करूँगा तो एस वन तो रहेगा, लेकिन यहाँ पर पी की जगह क्या आ जाएगा, क्यू आ जाएगा सिर्फ। ये क्लियर है।
Yes
अब
Yes sir.
sir.
Q Point मुझे पुट करना पड़ेगा इस एस एक्सप्रेशन में, तो x, x two y two put कर दीजिए, तो आ जाएगा a x two plus b y two plus c, okay, clear है।
Yes sir.
अब आपको चेक करना है कि ये एस वन now now अब आपको ये मल्टीप्लाई करना है S one P into S one Q क्या है, इसका मल्टीप्लीकेशन क्या है। अगर इन दोनों को मैं मल्टीप्लाई किया और अगर लेस देन जीरो आ गया, इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन लेस देन जीरो आ गया, क्योंकि जीरो तो कोई भी नहीं हो सकता ना, क्योंकि दोनों Point इसके ऊपर लाई नहीं करते, लाइन के ऊपर, राइट।
Yes sir.
तो ये जीरो तो कभी होनी, होगा नहीं है, तो पॉजिटिव होगा या फिर नेगेटिव होगा। तो अगर ये नेगेटिव आ गया, फर्स्ट केस है आपका इफ, तो क्या होगा, then points lies outside of the line. इसका मतलब समझ में आया, मतलब दोनों अपोजिट लाई करेंगे एक दूसरे के, clear.
Yes sir.
Yes sir.
outside मतलब अपोजिट, ओके बेटा, क्लियर है।
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
अब दूसरा केस लेते हैं, अगर S1P into S1Q is greater than zero, तो क्या हो जाएगा, फिर क्या होगा, फिर दोनों सेम साइड लाई करेंगे, then points lies same side of the line. Clear है बेटा सभी लोगों को?
Yes sir.
Yes sir.
Okay. और अगर गलती से जीरो आ गया इसका तो क्या होगा? कम से कम एक Point होगा जो कि लाइन के ऊपर लाई करता है। क्लियर? कम से कम एक Point होगा
Yes sir.
Yes sir.
जो कि लाइन के ऊपर लाई करता है, और दोनों भी हो सकते हैं, लेकिन कम से कम एक तो होगा। क्लियर? कम से कम एक का
Yes sir.
Yes.
मतलब ये होता है ना कि भाई एक तो है ही है पक्के से। ठीक है, क्लियर है बेटा?
Yes sir.
Yes sir.
भाई जैसे कि x into y equal to zero, तो या x zero होगा, if x equal to x into y equal to zero, then या तो x equal to zero होगा और या तो y equal to zero होगा, या फिर x equal to zero and y equal to zero होगा। भाई दोनों जीरो हो जाएँगे, ये तीन केस बनेंगे यहाँ पर। क्लियर?
Yes sir.
okay,
Yes sir.
चलिए जी, तो इसके ऊपर एक क्वेश्चन करके देखते हैं तो आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। इसका डेरिवेशन होता है बट मैं डेरिवेशन में नहीं जा रहा हूँ बेटा, ठीक है, क्योंकि डेरिवेशन फालतू का बहुत टाइम खा जाएगा हमारा और इतना टाइम अभी है नहीं हमारे पास। तो देखते हैं, comment on the position of points this with respect to the line. तो क्या कर लोगे आप? बस आपको मल्टीप्लाई करना है, इस इन पॉइंट्स को इसमें रखो और चेक करो, या फिर मैं कर ही देता हूँ। तो भाई लाइन का इक्वेशन है आपका x plus three y plus seven equal to zero. तो s क्या हो जाएगा आपका? X plus three y plus seven, clear है?
Yes sir.
और p Point हो गया लेट सपोज आपका minus three comma minus two, और q Point हो गया आपका माइनस टेन कोमा टू। तो रखो like, uh, S one P find करो, कितना आएगा? Minus three comma minus two इसमें पुट कर दो, तो minus three plus three into minus two plus seven कितना आएगा बेटा? माइनस थ्री और माइनस सिक्स, माइनस का नाइन, माइनस का नाइन प्लस सेवन, माइनस का टू। इसी तरीके से S one at Q point, uh, Q find करो, कितना आएगा? माइनस टेन कोमा टू इसमें पुट करो, तो ये minus ten plus three into two plus seven, तो ये कितना आ जाएगा? Minus ten plus six, minus का फोर, माइनस का फोर और प्लस का सेवन प्लस का थ्री। तो भाई इन दोनों का साइन अपोजिट आ गया। तो यहाँ पर तो अगर आप यहीं पर देख लो दोनों का साइन अगर अपोजिट आ गया तो फिर उनका मल्टीप्लाई भी नेगेटिव आएगा, है ना?
Yes sir.
Yes sir.
तो दोनों पॉइंट्स कैसे लाई करेंगे?
Opposite.
Opposite. Points lie opposite to each other.
with respect to line. Clear है बेटा?
Yes sir.
Yes sir.
Okay, तो बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट था ये, बस हमें चेक करना है पॉइंट रख रख के, है ना? Clear?
Yes sir.
Yes sir.
Okay, आपको इवन यहाँ तक भी नहीं करना है, आप जस्ट वो पॉइंट पुट करके देखो, दोनों अगर अपोजिट साइन के हैं तो अलग-अलग, और अगर दोनों सेम साइड के हैं, दोनों सेम साइन के आ गए तो दोनों एक तरफ। ओके, क्लियर है बेटा सभी लोगों को? एक ये क्वेश्चन थोड़ा सा अच्छा है, इसमें देख लीजिए आप, इसको मैं दो मेथड से बताऊंगा।
Yes sir.
तो क्वेश्चन पढ़ते हैं पहले। If a comma a square falls inside the angle made by the lines 2y equal to x where x is greater than 0 and y equal to 3x where x is greater than 0। तो मुझे बस x greater than 0 में देखना है। तो थोड़ा सा इसका मैं डायग्राम बना लेता हूं ताकि आपको लो-, आप लोगों को और अच्छे से क्लियर हो जाए। आपके पास एक लाइन है y equal to 3x और एक लाइन है 2y equal to x, 2y equal to x और y equal to x by 2, है ना?
Yes sir.
तो एक आपकी लाइन कुछ ऐसी आएगी और एक ऐसी आएगी। तो अब कौन सी लाइन कौन सी होगी भाई? ये क्या आपकी y equal to x upon two और ये हो गई y equal to three x। तो किसका स्लोप ज्यादा है भाई, y equal to x by two का या फिर y equal to three x का? किसका एंगल ऑफ इंक्लिनेशन ज्यादा होगा? ये लेट सपोज कि ये, ये L1 है और ये L2 है, तो बताओ मुझे ये नीचे वाली L1 होगी या फिर ऊपर वाली L1 होगी? स्लोप किसका ज्यादा है बेटा? अरे L1 और L2 में स्लोप किसका ज्यादा है? अरे भाई स्लोप, स्लोप क्या होता है आपका? स्लोप कैसे निकालोगे इसका? अरे बोलो कशिश, केशव, दीक्षा, बोलो। अरे भाई y equal to m x plus c पढ़ा है ना आपने?
Sir y equals to three x का ज्यादा है।
हाँ।
हाँ जी बेटा।
नहीं sir y equals to x by two का ज्यादा है।
अरे इसका ज्यादा कैसे बेटा, इसका स्लोप कितना है मुझे बताओ। y equal to x by two का स्लोप कितना है? L1 है आपकी, let suppose one by two slope होगा ना इसका।
one by two slope होगा
Yes sir.
और दूसरे का थ्री होगा।
इसका m कितना होगा? थ्री।
Three.
भाई देखो y equal to m x plus c, अगर y का कोफिशिएंट वन है, अगर y का कोफिशिएंट वन है और दोनों अलग अलग, एक लेफ्ट साइड है और एक दूसरा राइट साइड है, मतलब दोनों इक्वल के अलग अलग साइड है और y का कोफिशिएंट वन है, तो जो x का कोफिशिएंट होता है वही स्लोप होता है।
हाँ sir.
तो भाई यहाँ पर y और x अलग अलग है, तो जो x का कोफिशिएंट है, लाइक y का कोफिशिएंट वन है दोनों में, मैंने यहाँ पर नहीं था तो मैंने वन बना दिया, तो y equal to x by two, तो जो भी x का कोफिशिएंट है वही स्लोप हो जाएगा। तो L1 का स्लोप कितना हो गया? वन बाई टू, और सेकंड लाइन का स्लोप कितना हो गया? थ्री। क्लियर है बेटा सभी लोगों को?
Yes sir.
Yes sir.
Okay भाई, ये तो यार बहुत बेसिक चीज थी, आपको याद होनी चाहिए थी। तो बताओ कौन सी, अब भाई अगर इसका स्लोप कम है इसका स्लोप ज्यादा है तो एंगल ऑफ इंक्लिनेशन किसका कम ज्यादा होगा? लाइक नीचे वाली लाइन कौन सी होगी, L1 की L2?
L one.
L1, क्योंकि भाई स्लोप कम है तो एंगल ऑफ इंक्लिनेशन भी कम होगा। क्लियर है?
Yes sir.
Yes sir.
और ऊपर वाले का स्लोप ज्यादा है तो एंगल ऑफ इंक्लिनेशन भी ज्यादा होगा। ठीक है, clear?
Yes sir.
Yes sir.
Okay, तो ये L1 हो गई और ये L2 हो गई। तो अब वापस से क्वेश्चन पढ़ते हैं। If a comma a square falls inside the angle made by this lines, तो भाई हमारे पास एक पॉइंट है P जो कि a comma a square है, और ये इन L1 और L2 lines के बीच में जो एंगल दिख रहा है ना आपको, ये वाला एंगल, इसके बीच में कहीं है ये पॉइंट। ओके, क्लियर है बेटा?
Yes sir.
तो मुझे बताना है कि वो A जो है किस रेंज में लाई करना चाहिए, A किस रेंज में लाई करना चाहिए कि वो इसी एंगल में आए अंदर, ना लाइन के ऊपर ना लाइन के बाहर, इस, इस आ, एंगल के अंदर लाई होना चाहिए। क्लियर है बेटा ये सभी लोगों को क्वेश्चन की पूछ क्या, पूछना क्या चाह रहा है ये?
Yes sir.
Okay, तो भाई अब हमने जो पढ़ा था, हमने थ्योरी में पढ़ा था, वो तो पढ़ा था कि हमारे पास एक इक्व-, एक लाइन होती थी और दो पॉइंट होते थे, तो हम उस लाइन के रेस्पेक्ट में कर देते थे। लेकिन यहाँ तो उल्टा हो गया, दो लाइन हो गई और पॉइंट एक ही हो गया, तो फिर कैसे करेंगे? और ये मैंने सिर्फ यहीं पर बनाया है, क्यों? क्योंकि x ग्रेटर देन जीरो है। अगर इस लाइन को मैं आगे पीछे बढ़ाऊंगा तो ये x negative होगा ना इस साइड तो, हाँ जी
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है, तो इस वाला साइड का मैंने बनाया नहीं है। क्लियर है? नहीं तो ये लाइन नीचे तक आती, माइनस इनफाइनाइट से प्लस इनफाइनाइट तक जाएगी। अच्छा जी, तो अब मुझे बताओ कि भाई क्या करें, ये Point मुझे बीच में चाहिए, तो मुझे अब एक और Point चाहिए, है ना। तो लेट सपोज कि मैं एक Point यहाँ पर ले लेता हूँ, कोई भी Point ले लेता हूँ, वन कॉमा जीरो मेरे हिसाब से सबसे सिंपल Point होगा। तो ये वन कॉमा जीरो और पी अपोजिट है ना एक दूसरे के एल वन के रेस्पेक्ट में,
Yes sir.
है कि नहीं है?
Yes sir.
तो मैंने एक Point अज्यूम किया Q one comma zero. So P and Q lies outside of the line L1। तो ये L1 के दोनों अपोजिट लाई करते हैं, तो भाई इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन अगर आप, मैं P जो Point है और Q जो Point है अगर L1 में पुट कर देता हूं तो नेगेटिव आना चाहिए, है ना?
Yes sir.
ठीक है, तो पहले तो इसको थोड़ा सा फिर से वापस ऐसे लिख लेते हैं। ये क्या था आपका x minus two y, L one की इक्वेशन में लिख देता हूं। L1 का जो ये इक्वेशन है हमेशा उसमें लिखना आप, इसमें जनरल फॉर्मेट में, तो ये आ जाएगा x minus two y equal to zero, ठीक है। और L2 का इक्वेशन क्या आ जाएगा बेटा, क्या आएगा, three x minus y equal to zero. Clear है?
Yes sir.
Okay, तो अगर ये लाई, आ, मतलब अलग अलग लाई करेगा तो S1, पहले S1 भी फाइंड करके रख लेते हैं यार। तो पहले S1P find कर लेते हैं, ठीक है, क्लियर? अरे क्लियर है?
Yes sir.
तो S1P अगर मैं फाइंड करूंगा तो क्या आएगा, P क्या है मेरा, a comma A square, तो P comma A square x minus two y में रखो आप, तो क्या आ जाएगा, a minus two a square आ जाएगा बेटा।
Yes sir.
Yes sir.
Clear है? ये हो जाएगा S और ये हो जाएगा S dash x minus two y, और यहां से S dash हो जाएगा three x minus y. Okay, तो एस वन पी क्या हो जाएगा, a minus two a square, और इसी तरीके से एस वन क्यू कितना हो जाएगा बेटा, वन कोमा जीरो रख दो आप इसमें एक्स माइनस टू वाई में, तो कितना आएगा, वन आएगा। अरे आएगा कि नहीं आएगा?
Yes sir.
Okay
Yes.
okay, so S one P into S two, into S one Q, इनका जो मल्टीप्ली, uh, इनका जो मल्टीप्लिकेशन है वो कैसा होना चाहिए, अगर पी और क्यू लाई, आउटसाइड लाई करते हैं लाइन के तो
नेगेटिव होना चाहिए।
नेगेटिव होना चाहिए। क्लियर? क्लियर है बेटा?
Yes sir.
अरे भाई सभी की आवाज नहीं आ रही मुझे, सभी को समझ में आ रहा है कि नहीं? हाँ जी, कशिश, दीक्षा, आकांक्षा।
सर ये लास्ट स्टेप दोबारा बता देना।
ओके बेटा, ये कौन सी वाली, ये नेगेटिव किया जो वो वाली?
Sir S one P equals to
okay okay okay. तो बेटा ये L1 हमने ये एल वन लाइन क्या थी हमारी, x minus two y equal to zero, यही था, है ना?
yes sir.
तो एस हमने क्या, एस एक्सप्रेशन क्या नाम ले दिया हम, आ, मतलब एस को क्या माना हमने, x minus two y, clear, जो कि एक Expression है, ठीक है।
Yes sir.
तो अब मैं क्या कर रहा हूँ, एस में ये पॉइंट पुट कर रहा हूँ, कौन सा पी पॉइंट पुट कर रहा हूँ। तो अगर एस में मैं कोई भी पॉइंट पुट करता हूँ तो उसको क्या नाम देता हूँ, एस वन देता हूँ, है ना।
Yes sir.
तो एस वन, और मैंने पॉइंट कौन सा पुट किया, पी पॉइंट पुट किया इसमें, क्लियर है।
Yes sir.
तो पी कौन सा पॉइंट था, ए कोमा ए स्क्वायर था,
Yes sir.
ठीक है। और क्यू क्या था, वन कोमा जीरो। तो पहले आप इस एल वन लाइन में, एल वन लाइन में x minus two y, sorry ये एस पॉइंट जो है इसमें a comma a square put करो, तो x की जगह आप a put करोगे और y की जगह कितना पुट करोगे, ए स्क्वायर पुट करोगे, तो ये हो जाएगा a minus two a square, clear है।
Yes हाँ। Yes sir.
और फिर उसके बाद s में अगर q point put करोगे तो उसको मैं क्या बोलूंगा, एस वन एट क्यू। तो वन कोमा जीरो पुट करो तो x की जगह आ जाएगा वन और y की जगह मैं पुट करूंगा तो जीरो, तो वन माइनस जीरो जीरो ही वन ही बचेगा। क्लियर है?
Yes sir.
Clear है बेटा आप लोग?
Yes sir.
Okay, तो S one P into S one Q negative होना चाहिए क्योंकि दोनों आउटसाइड लाई करते हैं लाइन के, अपोजिट साइड लाई करते हैं। तो ये हो जाएगा a minus two a square into one is less than zero, clear?
Yes. Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
तो भाई अब ये General format में नहीं है क्योंकि जो इसकी मैक्सिमम पावर है वो नेगेटिव के साथ है, इसका कोफिशिएंट नेगेटिव है, तो उसको पॉजिटिव बनाने के लिए क्या करूंगा मैं, माइनस वन से मल्टीप्लाई करूंगा इसमें,
Yes sir.
Yes sir.
है ना। तो ये क्या हो जाएगा, टू ए स्क्वायर माइनस का ए, और अगर मैंने नेगेटिव number से Multiply किया है तो साइन ऑफ इनइक्वलिटी चेंज हो जाएगा,
Greater than zero. Yes sir.
होगा? भूले तो नहीं हो ना अपना बेबी कर method?
Yes sir होगा।
Okay, so two a square minus a is greater than zero. तो अब मुझे इसमें दोनों में ए कॉमन दिख रहा है तो वो ए बाहर ले लेता हूं मैं, clear?
Yes sir.
Okay, so अब देखो यहाँ पर मेरे क्रिटिकल पॉइंट क्या है, क्रिटिकल पॉइंट क्या है? अरे भाई कहां पर जीरो हो रहा है ये एक्सप्रेशन?
ए की किस वैल्यू पर, हाँ बोलो कौन कौन सी वैल्यू है जिस पर ये एक्सप्रेशन जीरो बन रहा है?
ए
ए की किस वैल्यू पर एक्सप्रेशन जीरो बन रहा है?
वन बाय टू पे
एक तो वन बाई टू पे और दूसरा जीरो पे।
और जीरो पे।
वेरी गुड। तो जीरो लेफ्ट साइड आएगा और one by two right side आएगा, क्योंकि वन बाई टू बड़ा नंबर है जीरो से। क्लियर है बेटा सभी लोगों को? ये नंबर लाइन है बेसिकली आपकी। ओके, तो नंबर लाइन पर आपने वो क्रिटिकल पॉइंट रख देने हैं जिससे कि एक्सप्रेशन जीरो बन रहा है या फिर नॉट डिफाइंड हो रहा है। नॉट डिफाइंड मतलब डिनोमिनेटर वाला जीरो हो रहा है। बेसिकली आपको वो सारे पॉइंट इंक्लूड करने हैं जिससे कि कोई भी एक्सप्रेशन मतलब ए भी जीरो हो रहा है, सारे ब्रैकेट जीरो बन रहे हैं, वो वाले पॉइंट्स इंक्लूड करने हैं। तो जीरो और वन बाई टू आ गए। अब ये मेरा जनरल फॉर्मेट है क्योंकि राइट साइड जीरो है और सारे कोफिशिएंट्स भी पॉजिटिव हैं। क्लियर? तो राइट साइड में प्लस से स्टार्ट कर सकता हूं, फिर उसके बाद और पावर सभी की ओड है, सारे जो ब्रैकेट्स है उनकी पावर ओड है, वन वन है ना दोनों इसकी, तो साइन जो है अल्टरनेट हो जाएंगे, चेंज।
Yes.
क्लियर है?
Yes sir.
कोई अगर भूल गया हो तो प्लीज जाके रिवाइज कर लेना, हमने पूरा डिटेल्ड में किया था। तो अब भाई कौन सा चाहिए मुझे, प्लस वाला कि माइनस वाला? कौन सा रीजन चाहिए?
Plus.
प्लस वाला। क्यों? क्योंकि हमारी जो इनइक्वलिटी है वो पॉजिटिव वाली है, ग्रेटर देन जीरो वाली है, मतलब पॉजिटिव वाली। अच्छा जी, और मुझे जीरो और वन बाई टू को इंक्लूड नहीं करना है क्योंकि यहाँ पर ये इक्वल का साइन नहीं है, राइट, सिर्फ ग्रेटर देन का साइन है। क्लियर है बेटा?
Yes sir.
तो हमारा ए का आंसर क्या जाएगा?
Yes sir.
ए बिलोंग्स टू क्या जाएगा बेटा?
माइनस इन्फिनिटी
हम्म,
से जीरो नॉट इंक्लूड वाला।
बिल्कुल, फिर
यूनियन
यूनियन, फिर
one by two not includes और इन्फिनिटी।
वेरी गुड, यही आएगा। ओके, तो ये हमने L1 के लिए तो देख लिया, तो इसके लिए मेरे पास ए का ये आंसर आया। ओके, क्लियर है बेटा सभी लोगों को?
Yes sir.
Yes sir.
Okay,
Sir एक बात बताओ कि जैसे आपने L1 लिखा है, L2 लिखा है, उसके आगे आप इक्वल टू नहीं लिख रहे हो, वो तीन वो डाल रहे हो, इक्वल टू के साथ एक और डाल रहे हो, वो क्यों?
हम्म हम्म, बिल्कुल, क्योंकि ये हम अगर कोई भी एक्सप्रेस मतलब एल वन का जो है इक्वेशन लिखते हैं तो हम इसी तरीके से इक्विवेलेंट का साइन लिखते हैं बेटा। क्लियर?
अच्छा इक्विवेलेंट, यस
ये इक्वल नहीं है, इक्विवेलेंट है। Okay, clear?
Yes sir.
Okay
yes.
या सो ये तो हमने L1 के लिए सोल्व कर लिया। अब सेम हमें L2 के लिए सोल्व करना है। तो L2 के लिए भाई देखो, मुझे एक ऐसा पॉइंट चाहिए जो कि इसके आउटसाइड लाई करे, ठीक। तो एक पॉइंट अगर मैं कहीं यहां लूं जीरो कोमा वन, तो वो इसके आउटसाइड लाई होगा।
हाँ कि ना? भाई L2 के रेस्पेक्ट में P और R दोनों एक दूसरे के अपोजिट है
Yes sir. Yes sir.
है ना?
Yes sir.
तो लिखते हैं फिर P and R lies opposite with respect to L2 clear है? L2 के रेस्पेक्ट में ही एक दूसरे के अपोजिट है ना ये? क्लियर है बेटा?
Yes sir.
Yes sir.
P zero comma sorry P क्या है ये तो R है ना, और P क्या है आपका A comma A square. Okay, तो अब उसके बाद मैं क्या करूंगा, वापस से मेरी लाइन की इक्वेशन क्या थी, x minus two y equal to zero, यही था फर्स्ट वाला, और सेकंड वाला क्या था three x minus y. L two क्या था मेरा three x minus y equal to zero, ठीक है। तो यहां से एस क्या आएगा बेटा, एक्सप्रेशन क्या रहेगा, x minus two Y ही रहेगा ना,
Yes sir.
Okay. और यहां से भी एक्सप्रेशन क्या रहेगा, थ्री एक्स माइनस वाई, ये जीरो वाला सीन हटा दिया मैंने, सिर्फ एक्सप्रेशन है, ओके। तो अब मुझे बताओ कि एस वन एट पी क्या होगा, वापस से ये इसमें a comma a square put कर दोगे तो a minus two a square बचेगा, क्लियर है? अरे sorry sorry sorry, I am really sorry, ये मैंने एल वन क्यों लिया है यहाँ पे, एल वन का क्या काम है, मुझे अब एल टू के लिए देखना है ना, तो मुझे एल टू के लिए ही सिर्फ करना चाहिए।
Yes sir.
ओके, इसको मैंने एस डैश नाम दे देना चाहिए। ओके, तो S one dash at P क्या आएगा भाई, एस डैश पे मैंने पुट किया पी वाला पॉइंट, तो three a minus a square बचेगा,
Yes sir.
है ना भाई। ये थ्री एक्स माइनस वाई जो एक्सप्रेशन है मेरा, इसमें अगर मैं Point पी पुट करूंगा तो एक्स की जगह ए और वाई की जगह ए स्क्वायर आएगा। क्लियर? क्लियर है बेटा?
Yes sir.
और S one dash at Q क्या बचेगा, जीरो कोमा वन पुट कर दो इसमें, तो जीरो क्या हो जाएगा, थ्री इंटू जीरो जीरो, और वाई की जगह वन पुट कर रहे हो तो माइनस वन आ जाएगा। Clear?
At Q की या at R?
Oh sorry, I am really sorry, thank you बेटा, एट are. Okay, clear है? तो अब इन दोनों का जो Now
Yes sir.
भाई P और R lie opposite L2 है तो तो क्या होगा? भाई इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन नेगेटिव आना चाहिए,
Yes sir.
है ना? तो ये नेगेटिव कर दो, तो ये three A minus A square into minus one is less than zero, clear? तो ये माइनस वन इस three A minus A square में मल्टीप्लाई करो तो क्या आएगा, A square minus three A आ जाएगा। अरे हाँ कि ना?
Yes sir.
okay, तो ये A square minus three A is less than zero बन गया।
Yes sir.
तो अब यहाँ से क्रिटिकल Point बताओ बेटा, इसमें ए बाहर में ले लेता हूं तो ए माइनस थ्री बचेगा। क्रिटिकल Point क्या क्या आएंगे?
Zero और थ्री
बिल्कुल, तो जीरो और थ्री को आप पुट कर दो और प्लस माइनस प्लस कर दो, क्योंकि सारे ब्रैकेट्स का जो पावर है वो ऑड नंबर है और ए के सारे कोफिशिएंट भी पॉजिटिव हैं और राइट साइड जीरो है, तो प्लस माइनस प्लस। लेकिन इस बार मुझे कौन सा हिस्सा चाहिए?
माइनस वाला।
माइनस वाला, बिल्कुल, और जीरो और थ्री नहीं चाहिए, ठीक है। तो ए बिलोंग्स टू क्या हो जाएगा यहां से? हाँ जी
जीरो कोमा थ्री पर not include वाला।
बिल्कुल। तो भाई अब ये मेरे पास सेकंड आ गया था और ये मेरा फर्स्ट था। भाई मुझे एक ऐसा Point चाहिए ना जो कि इनके बीच में लाई करे, ठीक है। तो L1 से मैंने क्या किया था कि ये Point तो जो है L1 के ऊपर साइड लाई करता है, राइट, क्लियर है,
Yes sir.
है ना। और L2 से मैंने क्या लाइक प्रूफ किया कि ये जो P Point है ये R के नीचे साइड करता है, लाइक L2 के नीचे साइड लाई करता है, क्लियर है, R की हेल्प से, है ना।
Yes sir.
Yes sir.
तो अब मुझे क्या चाहिए, इन दोनों का इंटरसेक्शन चाहिए होगा ना, ताकि मेरा जो Point है वो अंदर ही लाई करे, क्योंकि अगर मैं सिर्फ एक ही को देख लूंगा भाई, ये सिर्फ अगर मैं फर्स्ट के हिसाब से देख लूं तो P जो है वो L1 के ऊपर साइड होना चाहिए ताकि वो P और Q opposite रहे। लेकिन अगर मैं सिर्फ इसी फर्स्ट केस को देखूंगा तो P तो यहाँ पर भी हो सकता है, यहाँ पर भी हो सकता है, है ना, यहाँ पर भी हो सकता है। तो लेकिन ये L2 के तो इधर साइड आ गया ना, ये L2 के मुझे भी L2 के भी नीचे साइड चाहिए, तो मुझे दोनों ही कंडीशन अप्लाई करनी पड़ेगी। क्लियर है?
Yes sir.
Yes sir.
Okay, तो from first and second, from first and second, from first and second taking intersection of 1 and 2। तो वन और 2 का इंटरसेक्शन ले लो आप लोग। तो पहले सारे Point जो है उसमें अप्लाई लाइक कर दो, 0 और 1 बाई टू पहले से थे, और इससे कौन कौन से Point आए, 0 और 3, राइट।
Yes sir.
तो आपसे एक बोल रहा है कि 0 और 3 के बीच में लो, जहाँ पर कि जीरो और थ्री इंक्लूडेड नहीं है। और आपसे एक बोल रहा है कि जीरो से छोटा लो और वन बाई टू से बड़ा लो, तो कौन सा इंटरसेक्शन होगा, लाइक कॉमन क्या होगा इन दोनों का,
वन बाय टू से बड़ा वाला।
और कहाँ तक, कहाँ तक, वन बाई टू से कहाँ तक?
थ्री से छोटा।
बिल्कुल वन बाई टू से बड़ा और थ्री से छोटा, क्योंकि दो लाइन आपको यहीं पर दिख रही है ना, जहाँ पर भी आपको दो लाइन दिखे ना, सिर्फ वही। अगर आप दो चीजों का इंटरसेक्शन ले रहे हो तो दो लाइन दिखनी चाहिए, और तीन का इंटरसेक्शन ले रहे हो तो तीन लाइन दिखनी चाहिए। मुझे यहाँ पर दो का इंटरसेक्शन चाहिए था तो मुझे दो लाइन दिख गई, एक तो ब्लू सॉरी ग्रीन और येलो। क्लियर है? क्लियर है बेटा सभी लोगों को?
Sir.
Yes sir.
Okay, तो इंटरसेक्शन क्या आ जाएगा बेटा finally, A belongs to what, one by two से थ्री। क्लियर है?
Yes sir.
किसी को कोई doubt?
No sir.
Okay, तो हमारा आंसर आ गया, लेकिन ये बहुत लंबा चौड़ा सॉल्यूशन चल गया ना इसका।
Yes sir.
Yes sir.
मेरे पास एक और मेथड है, वो बहुत शॉर्ट एंड सिंपल है, बस उसमें एक चीज है, आपको ग्राफ आना चाहिए। तो ग्राफ तो मुझे पता है कि आपको पता हो, क्योंकि हम बता चुके हैं आप लोगों को। भाई देखो, ये जो Point है P A comma A square, यही Point था हमारा। पी जो था वो क्या था, ए कोमा ए स्क्वायर। मुझे बताओ कि ये किस चीज का लोकस है? किसी को पता है? हमने लोकस में पढ़ा था ये A comma A square. Keshav, Kashish, Suraj, Akanksha, पता है बेटा?
Sir अभी याद नहीं आ रहा।
ओके भाई, याद नहीं आ रहा ना। सिंपली ए को एक्स, भाई ए जो है वो एक्स कोऑर्डिनेट है, ए स्क्वायर जो है वो वाई कोऑर्डिनेट है, राइट? अरे है कि नहीं?
Yes sir.
Yes sir.
ए की जगह मैं एक्स पुट कर सकता हूँ, तो यहाँ पर ए की जगह एक्स पुट कर दो तो x square equal to y आ गया। तो ये किसका लोकस हो गया, y equal to x square का लोकस हो गया।
Yes sir.
तो y equal to x square क्या है ये, कौन, क्या इस कर्व का कुछ नाम है क्या? y equal to x square हमने क्वाड्रेटिक में बहुत बनाया भाई। y equal to a x square plus b x plus c. अब यहाँ पर b zero है, c zero है और a की वैल्यू वन है। किसका है ये? y equal to x square का ग्राफ बताया था ना बेटा, u जैसा होता है।
अच्छा सर शेप पूछ रहे हो ग्राफ की?
बिल्कुल शेप पूछ रहा हूँ। और पैराबोला बोलते हैं ना इसको, कौन सा वाला पैराबोला है ये?
Upward parabola.
Upward parabola, बिल्कुल। ओके, और ये भी अपवर्ड पैराबोला। अपवर्ड क्यों? क्योंकि जो x का कोफिशिएंट है वो पॉजिटिव है, इसलिए upward parabola.
Yes sir.
X square का जो कोफिशिएंट है वो पॉजिटिव है, इसलिए अपवर्ड पैराबोला। अगर y equal to minus x square होता तो डाउनवर्ड पैराबोला होता। Okay, clear?
Yes sir.
okay, अब मुझे लाइन कौन कौन सी बनानी थी?
Yes sir.
एक तो y equal to three x three है ना, y equal to three x three, अरे ठीक नहीं। और एक और कौन सी लाइन है?
Yes sir.
Y equal to
X by two.
X by two. Okay, और आपका जो लाइन Point है वो इन दोनों के बीच में कहीं होना चाहिए, right?
Yes sir.
Yes sir.
तो ये y equal to x, अरे ये y equal to x by two line है, और ये जो लाइन है ये कौन सी लाइन है? Y equal to three x. और मेरा जो Point P है वो इस लाइन के बीच में लाई करना चाहिए। लेकिन ये लोकस किसका है? वो a comma A square का लोकस है, है ना?
Yes.
तो इसी लोकस के ऊपर घूमेगा फिर वो Point.
Yes sir.
भाई लोकस क्या होता है? रास्ता होता है ना एक। तो हमारा जो Point है वो इस लाइन के ऊपर, इस ये जो कर्व है इसी के ऊपर घूमेगा, बस यही एक है, कहीं पर भी नहीं हो जाएगा कि भाई यहाँ पर कर दिया, यहाँ पर कर दिया, यहाँ पर कर दिया, नहीं, इसी सिर्फ इस कर्व के ऊपर वो चलेगा ए कोमा ए स्क्वायर।
Yes sir.
और हमने वो भी बाउंड कर दिया कि भाई इससे ऊपर और इससे नीचे। Clear
Yes sir.
Yes sir.
है ना? तो अब अगर भाई वो Point का कोऑर्डिनेट क्या था मेरे पास? ए कोमा ए स्क्वायर। तो बेसिकली मुझे इस Point का अगर एक्स कोऑर्डिनेट के ऊपर मैं कंडीशन लगा तो वो तो वो ए के ऊपर ही कंडीशन हो जाएगी, क्योंकि x coordinate ए है उसका, राइट?
Yes sir.
भाई ए के ऊपर ही कंडीशन चाहिए ना मुझे कि ए की Value में क्या लूं कि वो इसके बीच में आ जाए।
Yes.
तो ए के लिए देखते हैं, तो ए क्या है? एक्स कोऑर्डिनेट। तो भाई यहाँ पर इस Point से देखो, इस Point से ये राइट साइड में होगा ना थोड़ा सा कर्व, थोड़ा सा कर्व मैंने अच्छे से बनाया नहीं है एक्चुअली, और अच्छे से बनाऊं क्या इसको मैं, पर टाइम। भाई देखो ये अगर एक्स वन वाई वन है, पहले आप इन दोनों का इंटरसेक्शन Point फाइंड कर लो। Four y equal to x by two और y equal to x square, इन दोनों का इंटरसेक्शन Point फाइंड करो तो x square equal to x by two आ जाएगा। क्लियर है? अरे हाँ या ना?
Yes sir.
तो एक तो एक तो ये दोनों मुझे दिख भी रहा है कि जीरो कोमा जीरो पर कर रहे हैं इंटरसेक्शन, है ना? अरे हाँ या ना?
Yes sir.
Yes sir कर दें।
तो ये एक एक्स से एक एक्स उड़ा दो, मुझे पता है कि एक्स जो है वो जीरो है, ओके। और एक्स इक्वल टू और क्या बच गया? वन बाई टू बच गया। क्लियर है?
Yes sir.
तो ये वाले Point का एक्स कोऑर्डिनेट कितना होगा?
Yes sir.
वन बाई टू, ठीक है।
अरे हाँ कि ना? भाई ये
Yes sir.
Yes sir.
ये जो एक्स कोऑर्डिनेट होगा इसका भी वही एक्स कोऑर्डिनेट होगा ना, क्योंकि ये परपेंडिकुलर लाइन है। क्लियर है? हाँ कि ना? क्लियर है बेटा लोगों?
Yes sir.
okay
Yes sir.
Sir.
और ये y equal to three x का इंटरसेक्शन Point फाइंड कर लो। यहाँ से मैंने अगर तो मैं क्या करूँगा कि y equal to x square and y equal to three x का आप ले लो, तो ये क्या आएगा, x square equal to three x. वापस से x जो है दोनों का इंटरसेक्शन Point है जो कि हमें दिख भी रहा है, तो एक x से एक x काट दो, तो x equal to three आ गया। क्लियर?
Yes sir.
तो ये वाला Point क्या हो जाएगा, थ्री कोमा जीरो। ठीक है,
Yes sir.
तो मेरा Point जो है इसी इन दोनों के बीच में होना चाहिए, तो एक किन किन के बीच में होना चाहिए, एक किससे बड़ा होना चाहिए, वन बाई टू से बड़ा होना चाहिए और थ्री से छोटा होना चाहिए, तभी तो इन दोनों के बीच में आएगा ना।
Yes sir.
ये बात समझ में आई भाई? देखो ये one by two comma zero अगर इसका कोऑर्डिनेट है तो ये यहाँ पर भी इसका एक्स कोऑर्डिनेट तो जहाँ पर y equal to x by two और y equal to x square एक दूसरे को कट कर रहे हैं, इसका भी x coordinate one by two ही होगा ना, जो कि हमने यहाँ पर सोल्व करके निकाला भी है।
Yes sir.
क्लियर? तो हमें बेसिकली a जो है वो एक्स कोऑर्डिनेट है, तो एक्स कोऑर्डिनेट के ऊपर ही हमें कंडीशन निकालनी थी। तो एक्स कोऑर्डिनेट किन किन के बीच में आना चाहिए, वन बाई टू और थ्री के बीच में। क्लियर बेटा सभी लोगों को?
Yes sir.
Yes sir.
कोई ऐसा जिसको डाउट, कोई ऐसा जिसको डाउट है कहीं?
No sir.
Okay then
अगर सर पी के कोऑर्डिनेट अलग होते तो लोकस भी अलग होता फिर।
फिर लोकस चेंज होता ना बेटा, फिर वो लोकस कुछ और होता, फिर हम उसके अकॉर्डिंग सोचते, फिर उसका डायग्राम बनाते। बट अभी तो हमारे पास था कि भाई हमें लोकस मिल गया y equal to x square, जिसका हमें ग्राफ पता था। तो अब देखो कितने जल्दी आंसर आ गया मेरा। इधर मैंने दो पेज की कैलकुलेशन करी है पूरी। ठीक है, ये आपका मेथड टू हो गया। क्लियर है बेटा?
Yes sir.
Yes sir.
Okay, तो नेक्स्ट और देख लेते हैं distance of a point from a line. ये बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, ध्यान रखना इसका। ओके, तो चलिए जी, और आपको बता दूं ये जो क्वेश्चन है ना, ये प्रीवियस मेंस का क्वेश्चन है। तो अगर आप इसको इस मेथड से करते तो आपका कम से कम तीन से चार मिनट जाता, अगर आप दो मिनट मतलब तीन मिनट तो जाते कम से कम, अगर आप फुल फ्लो में भी करते इसको। और इस क्वेश्चन से, इस मेथड से करने से आपको एक मिनट के अंदर आपका क्वेश्चन सोल्व हो जाएगा। ठीक है, तो अब देखते हैं distance of a point from a line. अच्छा जी, तो अब आप जब आपसे कभी भी कोई पूछे ना कि distance of a point from a line और वो कुछ कंडीशन ना दे, जैसे कि हमारे पास हमने आज का पहला जो क्वेश्चन सोल्व किया था ये वाला कि distance of a point two comma three from this line but measured parallel this, तो वो सिर्फ बोलता है कि टू कोमा थ्री की इस लाइन से डिस्टेंस बताओ, तो फिर आप क्या करते हैं कि आप परपेंडिकुलर डिस्टेंस फाइंड करते हैं। फिर कौन सी डिस्टेंस फाइंड करते हैं, ये वाली परपेंडिकुलर डिस्टेंस। क्लियर है?
Yes sir.
ठीक है, लेकिन यहाँ पर इसने क्या बोल दिया कि इसके पैरेलल फाइंड करो, तो इसलिए मैंने ये जो है पूरा क्वेश्चन बना था। क्लियर है बेटा लोग?
Yes sir.
Yes sir.
तो यहाँ पर इसने कुछ भी नहीं बोला है, distance of a point from a line बोल दिया। इसका मतलब मैं क्या समझूंगा कि मुझे परपेंडिकुलर डिस्टेंस फाइंड करनी है इस Point की इस लाइन से। Okay clear?
Yes sir.
तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितनी होगी?
Sir.
पीएम होगी ना भाई, पी की इस लाइन से डिस्टेंस कितनी है? पीएम, उसको मैंने डी नाम दे दिया। क्लियर?
Yes sir.
Yes sir.
तो ये जो फॉर्मूला होता है पीएम का, ये वाला फॉर्मूला है।
Sir.
इस फॉर्मूले को डिराइव अगर हम करें तो उसके भी दो तरीके हैं। एक तरीका आप खुद, दोनों तरीके मैं आपको बता देता हूं, आप लोग कर लेना घर पे, ठीक भाई। आपके पास पी का कोऑर्डिनेट पता है और ये लाइन गिवन है आपको, ठीक है। तो बेसिकली आपको क्या करना है कि पीएम की डिस्टेंस फाइंड करनी है, तो उसके लिए अगर आप एम का कोऑर्डिनेट फाइंड कर लेते हो तो आपको पीएम का मिल जाएगा, ठीक है। तो बेसिकली इसके लिए आपको जो है पीएम की इक्वेशन फाइंड करनी पड़ेगी। तो पीएम की इक्वेशन के लिए मेरे पास एक Point गिवन है, मुझे सिर्फ एक स्लोप चाहिए। स्लोप कैसे फाइंड कर सकता हूं मैं?
A B की स्लोप के माइनस reciprocal.
बिल्कुल भाई, ये एबी का ये जो लाइन है इसका स्लोप आ जाएगा, तो इसका परपे ये पी पीएम और ये लाइन एक दूसरे के परपेंडिकुलर है, तो दोनों के स्लोप में क्या रिलेशन होगा? M one into M two equal to minus one हो जाएगा बेटा।
Yes sir.
हाँ जी बेटा। So PM is equal, PM क्या है? परपेंडिकुलर लाइन है, क्लियर
Yes sir.
है ना? तो M one into M two equal to minus one हो जाएगा, मतलब पीएम का जो स्लोप होगा वो इस लाइन के स्लोप का नेगेटिव रेसिप्रोकल होगा, क्लियर?
Yes sir.
तो आपको स्लोप भी पता चल जाएगा, तो आप पीएम की इक्वेशन फाइंड कर लोगे, फिर पीएम और इस लाइन को सोल्व करोगे तो आपके पास एम Point आ जाएगा, और एम Point आ जाएगा तो आप पीएम का डिस्टेंस फाइंड कर लोगे। इसमें तो आपको कोई फॉर्मूला याद नहीं करना पड़ रहा है, लेकिन ये फॉर्मूला आया कैसे? ये फॉर्मूला आया ऐसे कि भाई देखो, स्लोप तक वही कहानी रहेगी भाई, इसका स्लोप m है तो इसका स्लोप कितना हो जाएगा? Minus one upon M, clear? अरे हाँ या ना,
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है। तो अगर आपको स्लोप पता हो गया तो फिर क्या होगा, आपको टेन थीटा पता चल जाएगा, हाँ के ना? अरे बोलो हाँ या ना।
Yes sir.
Yes sir.
अगर आपको स्लोप पता चल गया इसका तो आपको Point भी पता है, और जस्ट अ सेकंड गाइस, इसका जो डेरिवेशन था, इसका डेरिवेशन हम कैसे करते थे? P M is equal to X one plus B Y one plus C upon root A square plus B square, आपका फॉर्मूला हो चुका है।
तो अच्छा इसको एक सेकंड डी की जगह अगर हम आर पुट कर दें ओके तो आपको basically x one y one से जाना है, ठीक है? हम वही पैरामेट्रिक वाला फॉर्मूला लाइक फॉलो करेंगे। एक्स वन वाई वन से जाना है एम तक तो वो आर डिस्टेंस चलोगे आप इस लाइन के ऊपर पीएम के ऊपर, ठीक है?
Yes sir.
तो
Yes sir.
Yes
आपको वही फॉर्मूला लगाना x minus x one upon cos theta ठीक है? Is equal to y minus y one upon sine theta equal to r तो आर आपको पता है एक्स वन वाई वन भी आपको पता है। अब आपको बस कोस थीटा और साइन थीटा पता करना है राइट क्लियर है?
yes sir.
तो आपको टेन थीटा यहाँ से पता है।
Yes sir.
टेन थीटा अगर माइनस वन अपॉन एम है तो एक सेकंड अगर इसका स्लोप इतना है minus a upon b slope इसका माइनस ए अपॉन बी आएगा तो इसका स्लोप कितना हो जाएगा? बी अपॉन ए हो जाएगा बेटा। क्लियर है?
Yes sir.
तो टेन थीटा आपको पता चल गया बी अपॉन ए तो अब आप sine theta cos theta find कर सकते हो अगर आपको टेन थीटा की वैल्यू पता है तो।
Sir minus B upon A नहीं होगा।
Yes sir.
बेटा माइनस ए अपॉन बी का पहले तो ए अपॉन बी का रेसिप्रोकल करो तो बी अपॉन ए आ जाएगा और फिर आपको एक्स्ट्रा माइनस वहाँ पे लगाना है राइट क्योंकि भाई अगर ये स्लोप एम है तो वहाँ पर एक्स्ट्रा Minus लगाते हैं ना तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ठीक है?
Okay.
तो अब यहाँ से Tan theta आपको बी अपॉन ए पता है तो आप पाइथागोरस से ये इस पता कर लोगे हाइपोटेनियस अगर आपको हाइपोटेनियस पता चल गया तो यहाँ से साइन थीटा पता चल जाएगा कोस थीटा पता चल जाएगा।
Yes sir.
क्लियर ए और बी के Terms में।
Yes sir.
तो वहाँ पर आप कोस थीटा और साइन थीटा की वैल्यू पुट कर दोगे तो आपको एम के कोऑर्डिनेट्स पता चल जाएँगे। हाँ कि ना?
Yes sir.
ठीक है, और फिर एम के कोऑर्डिनेट्स आप इस लाइन की इक्वेशन में पुट कर दोगे। क्लियर तो यहाँ से आपको आर की वैल्यू पता चल जाएगी। आप लोग ट्राई करना, अगर नहीं होता है तो मैं हूँ आपसे। ठीक है, जिसको भी डाउट आएगा मैं बता दूँगा उसको personally. Okay clear
Yes sir.
Okay तो फॉर्मूला आपको याद रखना है A x one plus b y one plus c basically हमने कुछ नहीं किया, ये जो हमारा पॉइंट था, इसको इस लाइन की लाइन में पुट कर दिया। एक्स वन वाई वन अगर हम इसमें पुट कर देंगे तो क्या हो जाएगा? A x one plus b y one plus c हो जाएगा। क्लियर है?
Yes sir.
और उसको Divide किससे किया?
Yes.
Root a square plus b square मतलब ये एक्स का कोफिशिएंट का स्क्वायर प्लस बी वाई का कोफिशिएंट का स्क्वायर क्लियर और उसमें पूरा अंडर रूट लगा दिया हमने।
Yes sir.
क्लियर है बेटा?
Yes sir.
Formula याद हो गया सभी को? और मोड क्यों लगाया?
Yes sir.
क्योंकि डिस्टेंस हमारी कभी नेगेटिव नहीं होती। तो बेसिकली यहाँ से जो आपका आर का जो फॉर्मूला आता है ना, वो माइनस में आता है। Minus a x one plus b y one plus c upon under root a square plus b square. ठीक है?
Yes.
Clear है बेटा? ओके? तो ये जो है अगर मैं मोड are मानूं तो ये आर की वैल्यू है। तो पीएम की वैल्यू क्या थी? मोड are. तो आपने मोड लगा दिया वहाँ पे तो माइनस हट जाएगा simply. Clear?
Yes sir.
Okay.
Yes sir.
इसका डेरिवेशन मैं बता नहीं रहा हूँ तो आप लोग कर लेना, ठीक है? अच्छा जी, अब सेकंड क्या है आपका? Foot of perpendicular from a point on a line. तो अब आपको एम Point के कोऑर्डिनेट फाइंड करने हैं। तो एम Point के तो कोऑर्डिनेट हम पहले से फाइंड कर लिए थे ना। हमारी इक्वेशन क्या थी? X minus x one upon a is equal to y minus y one upon b is equal to r. यही था इक्वेशन m four m. हमने यही किया था ना भाई कि m के कोऑर्डिनेट्स फाइंड करने के लिए हमने यही इक्वेशन लगाई थी, right?
Yes sir.
Yes.
हाँ जी, तो यहाँ पर देखो अगर आप cos theta की वैल्यू फाइंड करोगे ना तो a upon this hypotenuse आएगा। हाइपोटेनस क्या आएगा इसका? Under root a square plus b square आएगा, राइट है ना?
Yes sir.
तो यहाँ से cos theta क्या आएगा आपका? A upon under root a square plus b square, और sin theta क्या आएगा? B upon under root a square plus b square. तो आप a और b वहीं पर रहने दोगे, x minus x one upon cos theta, तो cos theta की जो वैल्यू आएगी a upon under root a square plus b square. तो आप a वहीं पर रहने दोगे, सिर्फ under root a square plus b square को उधर भेजोगे r के साइड। क्लियर?
Yes sir.
ठीक है, तो आपका इस तरीके से इक्वेशन बनेगा x minus x one upon a is equal to y minus y one upon b is equal to, यहाँ पर आएगा आपका under root a square plus b square और यहाँ पर आएगा under root a square plus b square. अब मैं क्या करता हूँ, आर की वैल्यू रख देता हूँ यहाँ पर, ठीक है। तो क्या हो जाएगा x minus x one upon a upon, और ये under root a square plus b square दोनों तरफ है कॉमन, तो इसको आर के तरफ भेज दो। क्लियर?
Yes sir.
तो अगर ये under root a square plus b square यहाँ पर आएगा, भाई देखो अगर मैं इसको, ये जो डिनोमिनेटर अगर इसको पूरे को मल्टीप्लाई करता तो ए इंटू आर आता, ए इंटू आर आता और उसके डिनोमिनेटर में आता under root a square plus b square, right
Yes sir.
है ना? तो ये क्लियर है ना बेटा कि ये आर के डिनोमिनेटर में आएगा, ओके।
Yes.
और अभी हमने आर की वैल्यू क्या निकाली, minus a x one plus b y one plus c upon under root a square plus b square, यही निकाला था, हाँ के ना?
Yes sir.
Yes sir.
तो ये under root a square plus b square जो है आप इसमें मल्टीप्लाई कर दो तो आपके पास ये फॉर्मूला रेडी हो जाएगा, x minus x one upon a is equal to y minus y one upon b is equal to minus times of a x one plus b y one plus c upon a square plus b square, क्योंकि अंडर रूट में दोनों चीजें सेम है तो स्क्वायर हो जाएगा इन दोनों का, तो स्क्वायर रूट कैंसिल हो जाएगा। क्लियर?
Yes.
ठीक है बेटा, ओके।
Yes sir.
तो आप ट्राई करना इसका डेरिवेशन प्लीज ट्राई कर लेना, ठीक है। अगर किसी को प्रॉब्लम आए तो प्लीज मुझसे पूछ लेना, बट डेरिवेशन ट्राई कर लेना, ओके। तो ये क्या है, फुट ऑफ परपेंडिकुलर, मतलब ए, अ, जो एम के कोऑर्डिनेट्स है आप इससे फाइंड कर सकते हो, राइट। भाई पहले ए को मल्टीप्लाई कर दोगे, फिर एक्स वन को उधर भेजोगे तो एक्स के कोऑर्डिनेट आ गए, इसी तरीके से वाई के कोऑर्डिनेट आ जाएँगे। क्लियर? क्लियर है बेटा?
Yes sir.
Okay, next हम आते हैं, अरे image of a point in a line. आपके पास एक पॉइंट है P और आपको इसकी इमेज लेनी है इस लाइन के ऊपर, क्लियर? इस लाइन L में इसकी इमेज लेनी है, तो लाइन L को ऐसे आप, आ, लाइक एक आईना मान लो, ठीक है? क्लियर? अरे क्लियर है बेटा?
Yes sir.
तो इसकी इमेज जो है, अच्छा आप, आप देखो कि अगर आप कभी कांच के सामने, आईने के सामने खड़े होते हो तो आप जितने दूर खड़े होते हो आईना, आईने से, वो उसकी इमेज भी उतनी ही दूर अंदर बनती है, राइट? ये फिजिक्स का
Yes sir.
Yes sir.
कॉन्सेप्ट है। तो ये पहली बात तो 90 डिग्री है ही सही। तो ये अगर ये मोड आर डिस्टेंस दूर है पीएम, तो ये भी मोड आर डिस्टेंस दूर होगा, होगा कि नहीं,
Yes sir.
है ना? तो भाई ये वाला जो फॉर्मूला है, अगर मुझे अब m की बजाय m की, m के कोऑर्डिनेट नहीं चाहिए, मुझे यहाँ पर m डैश के कोऑर्डिनेट चाहिए, जो कि इमेज ऑफ, यहाँ पर m की बजाय p डैश कर दूं तो ज्यादा बेटर होगा। ये जो है p का कोऑर्डिनेट, p का इमेज है, image of P in line L, clear है?
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है। तो अगर P से M तक की डिस्टेंस R है, और तो ये M से R, M से P डैश तक की डिस्टेंस भी कितनी होगी, मोड R, क्लियर है? तो P से टोटल डिस्टेंस कितनी हो गई P डैश की, टू आर हो गई ना, टू मोड R, क्लियर?
Two.
तो यहाँ पर अब डिस्टेंस की जगह मैं क्या लिखूँगा, two times of mod R, या फिर, अ, यहाँ पर डिस्टेंस नहीं आएगा, यहाँ पर टू आर आएगा।
Yes sir.
तो आर की वैल्यू जो है वो क्या आएगी, आर की वैल्यू तो ये X one plus B Y one plus C upon under root A square plus B square, और वो under root A square plus B square भी मल्टीप्लाई हो गया, तो इसलिए A square plus B square हो गया था। वो पिछले वाले गवर्नमेंट, अ, पिछले वाले जो फॉर्मूला था हमारा फुट ऑफ परपेंडिकुलर, उसमें बस टू नहीं था, इसमें टू आ गया। टू क्यों आया? क्योंकि ये डिस्टेंस डबल हो गई अब, है ना भाई।
Yes sir.
P से M तक की डिस्टेंस मोड आर थी, तो P से P डैश तक की distance two times of mod R हो गई, तो डबल हो गई ना डिस्टेंस,
Yes sir.
Yes sir.
इसलिए यहाँ पर टू आया।
Yes sir.
बाकी फॉर्मूला पूरा सेम है, x minus x one upon A is equal to y minus y one upon B is equal to minus two times of Minus two times of x one plus b y one plus c upon a square plus b square. ठीक है, क्लियर?
Yes sir.
Okay, तो ये भाई याद रख लेना। फॉर्मूला क्या है आपका? फॉर पी डैश मतलब image of P, x minus x one upon a is equal to y minus y one upon b is equal to minus two times of a x one plus b y one plus c upon a square plus b square. Clear है बेटा? फुट ऑफ परपेंडिकुलर में भी डिनोमिनेटर में a square plus b square आता है और इमेज में भी a square plus b square आता है। बस जो डिस्टेंस होती है perpendicular distance P M R, P M equal to R, उसमें अंडर रूट में आता है a square plus b square. Clear है बेटा?
Yes sir.
okay, चलिए आगे बढ़ते हैं, एक क्वेश्चन कर लेते हैं फिर इस पे।
Yes sir.
An equilateral triangle has been along the line, एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है जो कि इस लाइन के अलोंग है, and one of the vertex is one comma minus two. तो एक इक्विलेटरल ट्रायंगल का जो बेस है वो इस लाइन के अकॉर्डिंग है, क्लियर है? और जो वन जो वर्टेक्स है जो कि इस लाइन के ऊपर लाइन नहीं करता है, आप चेक कर सकते हो ये जो है इसके ऊपर लाइन नहीं करता है, तो आपको फाइंड करना है area of triangle. Clear? Question clear है बेटा सभी लोगों को?
Yes sir.
तो बेटा आपकी जो लाइन है वो कुछ इस तरीके से है, ये लाइन एल आपको दे रखी है, लाइन एल आपको दे रखी है, क्या है L line? Twelve x plus five y plus eleven equal to zero. Clear? और आपका जो वर्टेक्स है, जो गिवन वर्टेक्स है वो क्या है? One comma minus two. Clear? ये point let suppose B हो गया और ये Point सी हो गया।
Yes sir.
Okay, clear?
Yes sir.
तो मुझे क्या करना है, ये इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया फाइंड करना है। तो अगर एक साइड ए है तो लाइक सारी साइड इक्वल होती है ना इक्विलेटरल ट्रायंगल में।
Yes sir.
तो मुझे बताओ कि इसका फॉर्मूला क्या होता है एरिया का साइड के टर्म में, किसी को पता है एरिया कितना होता है भाई इक्विलेटरल ट्रायंगल का साइड के टर्म में, अगर साइड इसकी स्मॉल ए है तो?
Under root three A over
hmm upon, upon कितना आएगा बेटा?
Under root three upon four होगा शायद।
बिल्कुल, और मल्टीप्लाई में क्या आएगा?
A.
A स्क्वायर।
सिर्फ ए आएगा, ए स्क्वायर आएगा बेटा।
A square.
Area जो है वो साइड इंटू साइड होता है, तो एरिया का स्क्वायर आएगा, मतलब स्मॉल ए स्क्वायर आएगा। आप इसको डिराइव भी कर सकते हो भाई। देखो जैसे कि यहाँ से अगर आप एक परपेंडिकुलर दोगे तो इक्विलेटरल ट्रायंगल मैंने आपको बताया था कि ये एंगल बाइसेक्टर भी होगा, ये परपेंडिकुलर भी होगा और मीडियन भी होगा, राइट?
बताया था ये, है ना?
Yes sir.
तो ये एंगल बाइसेक्टर भी है, तो इसमें 60 डिग्री होता है, तो ये 30 डिग्री होगा, है ना? क्योंकि सारे जो एंगल है वो
Yes sir.
Yes sir.
60 degree होते हैं, तो इसका हाफ कितना होगा? 30 डिग्री, और ये 90 डिग्री होगा। क्लियर? तो यहाँ पर आपको दो राइट एंगल ट्रायंगल दिख रहे हैं, तो आप बस कर दो ये भाई अगर ए है तो ये इतना ए बाई टू होगा।
Yes sir.
तो राइट एंगल ट्रायंगल में तो हमें पता होता है भाई अगर ये ए है, ये ए बाई टू है, तो ये root three by four into A आता है आपका, sorry root three by two into A आता है। जो आपका ए डी आता है ना, वो कितना आता है? Root three by two into A. Clear? तो आप क्या करोगे, हाँ आप क्या करोगे, half into base into height कर दोगे, तो half into root three by two into A into A by two. तो ये तो सिर्फ इस ए बी डी ट्रायंगल का आया। इसी तरीके से ए डी सी का ट्रायंगल आएगा, दोनों का सम कर दोगे तो आपके पास ए बी सी का जो है फॉर्मूला आ जाएगा एरिया का। क्लियर?
Yes
Yes sir.
तो root three by four into A square. अब मुझे बेसिकली ए की वैल्यू फाइंड करनी है, ठीक है? तो मैं कैसे करूंगा, कोई बताएगा मुझे ए की वैल्यू मैं कैसे फाइंड कर सकता हूं यहाँ पर? ये ए डी जो है बी सी के परपेंडिकुलर है, कोई बताएगा बेटा? ये जो ए डी आपको दिख रहा है वो बी सी के परपेंडिकुलर है, कोई बताएगा मुझे?
sir BC का स्लोप निकाल के एडी का।
बेटा अभी हमने फॉर्मूला लिखा है ना, perpendicular distance of a point from a line, तो ए एक Point है,
Yes sir.
तो distance of a of point A from line L, इसका डायरेक्ट फॉर्मूला है ना हमारे पास। तो, तो let suppose कि तो ये कितना आता है, root three by two into A आता है बेटा।
हाँ sir A x one plus B y
ये ए डी की वैल्यू कितनी आएगी यहाँ से, root three by two into A आएगा।
Root three by.
आप कैलकुलेट कर सकते हो पाइथागोरस थ्योरम से।
Yes sir.
ये ए है, ये ए बाई टू है, इसका हाइपोटेनियस ए है, बेस ए बाई टू है, तो आप हाइट फाइंड कर सकते हो, ठीक है। तो ये root three by two into A आता है। तो अगर ये आर डिस्टेंस है तो root three by two into A हो जाएगा, और इसका फॉर्मूला क्या होता है, मोड में A x one, A x one plus B y one plus C upon under root A square plus B square, यही होता है, ठीक है।
under root a square plus b square. Yes sir.
तो यहां से अगर मैं अब आर कितना था मेरा, root three by two into A था, राइट।
है ना?
Yes sir.
और भाई अब ये जो लाइन है, लाइन में आप one comma minus two put कर दीजिए, क्लियर? क्योंकि भाई लाइन की
Yes sir.
Yes sir.
इक्वेशन है आपके पास twelve x plus five y plus eleven equal to zero और Point हो जाएगा आपका, Point हो जाएगा आपका वन कोमा माइनस टू, ये हो जाएगा x one y one, clear? क्योंकि हम इसी Point की डिस्टेंस फाइंड कर रहे हैं, तो पुट कर दो बस ये एक्स वन वाई वन इस Point, इस लाइन में पुट कर दीजिए आप, तो एक्स की जगह आ जाएगा आपके पास वन और वाई की जगह आ जाएगा आपका कितना, माइनस टू, क्लियर है? और सी जो है आपका इलेवन है,
Yes sir.
Yes sir.
divide by under root a square plus b square, तो ए कितना है ट्वेल्व, तो ट्वेल्व का स्क्वायर प्लस बी कितना है फाइव, तो फाइव का स्क्वायर, क्लियर है बेटा?
Yes sir.
तो अगर आप इसको सोल्व करोगे तो कितना आएगा, twelve into one, अच्छा एक second, twelve into one twelve हो जाएगा और five into minus two minus का टेन, माइनस का टेन और प्लस का इलेवन प्लस का इलेवन, तो ये ट्वेल्व और वन कितना हो जाएगा थर्टीन, ठीक है?
Three by thirteen.
और ये देखो ट्वेल्व का स्क्वायर प्लस फाइव का स्क्वायर, हाँ जी बेटा
Sir sir C one क्यों है?
Three आएगा।
थ्री थ्री आएगा क्या,
नहीं नहीं थर्टीन ही आएगा ठीक है।
क्लियर है? ओके सो भाई देखो पांच बारह और तेरह की तिकड़ी होती है ना ट्रायंगल में, तो ये आ जाएगा थर्टीन, क्लियर? भाई पांच का स्क्वायर पच्चीस होता है, बारह का स्क्वायर वन फोर्टी फोर होता है, दोनों को ऐड करोगे तो वन सिक्सटी नाइन आएगा, वन सिक्सटी नाइन का अंडर रूट थर्टीन होता है, क्लियर? तो ये thirteen divide by Thirteen तो हो गया वन, क्लियर है?
Yes sir.
तो ए की वैल्यू कितनी आ गई, two by root three, Clear है भाई सभी लोगों को?
Two by root three. Yes sir.
तो इसका एरिया कितना हो जाएगा, एरिया हो जाएगा root three by four into a square, मतलब टू बाई रूट थ्री का होल स्क्वायर। तो भाई देखो root three by four into four upon three, तो ये फोर से फोर कैंसिल और ये आ जाएगा one upon root three. Clear है बेटा सभी लोगों को?
Yes sir.
तो ये आपका आंसर है। आज के लिए इतने ही रखते हैं। सभी को समझ में आ गया है?
Yes sir.
क्लियर है सभी लोगों को? अरे हाँ या ना?